हे दोस्तों, आज का वीडियो मेरे नॉर्मल वीडियो से थोड़ा हटके होने वाला है because ये है एक Book Podcast जहाँ पे मैं अमित भाई जी के साथ जो ReadersBooksClub के क्रिएटर है, आपने देखा होगा एक चैनल है, बहुत अच्छा चैनल है ReadersBooksClub, तो उनके जो ओनर है Amiett Kumar, उनके साथ हमने एक Podcast किया है जहाँ पे हम एक बुक पकड़ के उसके बारे में डिस्कशन करने वाले हैं। तो मैंने तो कई सारे ऑप्शंस दे के रखे थे, लेकिन अमित भाई ने specifically The Power of Subconscious Mind book चुना और उन्होंने बोला चलो इसके ऊपर डिस्कशन करते हैं क्योंकि सच में ये बहुत ही ज़्यादा पावरफुल बुक है। अगर आपको अपनी लाइफ में मैनिफेस्टेशन, अगर आपको अपने ब्रेन का, सबकॉन्शियस ब्रेन का यूज़ करना है अपनी लाइफ में आगे बढ़ने के लिए, तो उसके लिए ये बुक बहुत अच्छी है। और इसके बारे में हम दोनों ने मिलकर डिस्कशन किया है कि इस बुक के सबसे बेस्ट लेसन क्या है, कैसे आप लॉ ऑफ अट्रैक्शन का यूज़ कर सकते हो, माइंड और गट का जो रिलेशनशिप होता है उसके बारे में बात करी हमने, मैनिफेस्टेशन जल्दी कैसे कर सकते हो उसके बारे में बात करी है, और कई सारी इंटरेस्टिंग बातें करी है इस बुक को रेफरेंस लेते हुए। मैं आपको सजेस्ट करूँगा पूरा वीडियो देखना और एंड में मेरे को बताना कि ये Podcast से आपको कितनी वैल्यू मिली है, ठीक है। नीचे डिस्क्रिप्शन में आप कमेंट करके ज़रूर बताना। Now let's start. So welcome to the Book Podcast. आज हमारे गेस्ट हैं अमित जी, जो ReadersBooksClub के फाउंडर है। और टू बी ऑनेस्ट भाई, आपका जो चैनल ना, one of the best channel है बुक समरीज का।
Thank you,
वैसे चैनल्स तो बहुत है, बट मेरे को लगा ना जितना डेप्थ में और जिस लेवल ऑफ फोकस के साथ आप बुक में काम कर रहे हो वो काफ़ी यूनिक है, जो मुझे बहुत अच्छा लगता है। आपसे बात करने में मज़ा आता है क्योंकि आप Books में ही हो, हम सेम ही नीच के हैं, तो काफ़ी इंटरेस्टिंग लगता है बात करने।
thank you. <laughs> हाँ जी, हाँ जी,
सो, आज हमने चुना है एक बुक के ऊपर बात करना जो है पावर ऑफ सबकॉन्शियस माइंड। पहला क्वेश्चन मेरा ये है कि भाई इतनी सारी मैंने आपको फ्री हैंड दिया था, मैंने पूछा भाई कौन सी बुक पे बात करना चाहोगे, तो आपने बोला पावर ऑफ सबकॉन्शियस माइंड, तो ऐसा क्यों, ये बुक ही क्यों?
हाँ हाँ हाँ। अ, सबसे पहले तो जब हम मैं मैंने इस किताब को पहली बार पढ़ा था, उस वक्त ना मुझे ऐसा ऐसा समझ में आया, पहली बार मेरे को ये रियलाइज़ हुआ कि मेरे जो पुराने बिलीफ्स हैं मैं उनको तोड़ के या मैं अपने अपने पास्ट को छोड़ के मैं कुछ नया क्रिएट कर सकता हूँ, और वो इतनी आसानी से किया जा सकता है।
हम्म। अच्छा, ओके,
तो वो मुझे पहली बार तभी रियलाइज़ हुआ। हालाँकि मुझे पता था कि सपनों में बिलीव करो, लॉ ऑफ अट्रैक्शन, ये वो, मुझे बहुत सारी चीज़ें पहले भी पता थी, लेकिन इस इस किताब ने ना मेरे लिए बहुत कुछ आसान बना दिया।
अच्छा, जैसे?
जैसे मुझे एक चीज़ समझ में आई कि जो हमारे पुराने बिलीफ्स हैं, एक या, या जो हमारी पुरानी अंडरस्टैंडिंग है, वो वो एक जगह ना लिखी जा रही है, ठीक है, वो सबकॉन्शियस में लिखी जा रही है, ठीक है।
हम्म।
अब वो चाहे एक्सपीरियंसेस से हो, चाहे जो हमने सुना या डेटा हमने कंज्यूम किया, जो कंटेंट हमने कंज्यूम किया, या पेरेंट्स ने जो कुछ भी बोला, तो ऐसे ना बहुत सारी किताबें आज तक लिख दी गई हैं, बहुत सारी किताबें हो गई हैं इकट्ठी हमारे पास, और ये हमारे सबकॉन्शियस बिलीफ बन चुके हैं। लेकिन इन ऐसा नहीं कि सारे सबकॉन्शियस बिलीफ खराब है, कुछ बिलीफ बहुत अच्छे हैं, जैसे वैल्यूज जो हमें मिली अपने पेरेंट्स से कि बड़ों की रिस्पेक्ट करो, बड़े हो तो पैर छू लो उनके, नमस्ते किया करो, ग्रैटिट्यूड हो, रिस्पेक्ट, बहुत सारी चीज़ें सही थी कि पढ़ोगे तो अच्छा करोगे लाइफ में, पढ़ाई पे ध्यान दो, किताबें पढ़ने पर ध्यान दो। लेकिन उसके साथ साथ ना कुछ इस इस पूरी बकेट में से बहुत सारी थॉट ऐसे हुए जो लिमिटिंग हो गए हमारे, लिमिटिंग हो गए। जैसे जो हमें बचपन से मिले कि, आ, कि यार देखो ना, पैसे ना सोच समझ के खर्चा किया करो, ऐसे मत किया करो, बहुत मुश्किल से आते हैं।
हम्म।
ठीक है? अब वो मुझे पता था कि मुश्किल से आता है, लेकिन वो इतना मुश्किल बना दिया गया उस चीज़ को कि हमें लगने ही लग गया था हमारे कहीं ना कहीं सबकॉन्शियस में कि पैसे कमाना आसान नहीं होता है।
हम्म हम्म नहीं है। हम्म नहीं आ सकते आसानी से।
आसानी से नहीं आ सकते। इसके लिए तो भैया बहुत मेहनत करनी पड़ती है, इसके लिए दिन रात एक करना पड़ता है और जो अगर आप बहुत ही ज़्यादा अमीर बनना चाहते हो तो हो सकता है कुछ गलत रास्ते भी चलने पड़ेंगे आपको। तो ये कहीं ना कहीं बिलीफ में था। तो मतलब एक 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 सीधा साधा आदमी जो जिस जो बहुत ज़्यादा इंटेलिजेंट नहीं है, बहुत ज़्यादा पढ़ाई में भी बहुत अच्छा नहीं है, तो उसके लाइफ में सक्सेस को अचीव करने के चांसेस बहुत कम होते हैं। तो ये सबकॉन्शियस बिलीफ मेरा था मेरे बारे में पहले। लेकिन जब मैंने इस किताब को पढ़ा तो मुझे समझ में आया कि मैं अपने पुराने सभी बिलीफ्स को बदल सकता हूँ। और जब मैंने इस किताब को पढ़ा और जानना शुरू किया और समझना शुरू किया कि यार ये सच में क्या इतना आसान था। और जब मैंने इस किताब को बनाया, मतलब हमने इसको किताब की बुक समरी को बनाया, तो मुझे अगेन जो बड़ा पुश मिला वो तब मिला जब हमारी चैनल पर ये अब तक की मोस्ट वॉच्ड वीडियो है।
अच्छा the power of subconscious अरे वेरी नाइस
ग्यारह या बारह मिलियन व्यूज हैं इस पर, ठीक है। और मतलब बड़ी व्यू है, मतलब चालीस पैंतालीस मिनट की वीडियो है ये, I think या फिर पचास मिनट की वीडियो है शायद।
हम्म। अच्छा।
तो वो आज भी लोग देख रहे हैं उसको, वो आज भी टॉप पर है, आज भी टॉप पर है वो।
अच्छा।
आप मान लीजिए from from last four years, touchwood.
अरे वेरी नाइस तो उस वीडियो में ऐसा क्या मतलब क्या लगता है क्यों इतना अच्छा काम किया? उस वीडियो का क्या कोर प्रिंसिपल्स उसमें शेयर थे जो बहुत मज़ा आया?
बहुत आसानी से समझ में आ गया।
हाँ।
एक्चुअली क्या था कि अभी तक क्या लग रहा था कि पुराने जो बिलीफ्स हैं या या पुराने जो थॉट प्रोसेस है उसको बदलना है, चलो ठीक है उस पर काम करना है। लेकिन ना मुझे उसमें ना एक बहुत अच्छी बात बताई गई कि I think हमने एक और पॉडकास्ट किया, उस पर भी बात हुई, हमने इस पर रिपीटिशन पे बात की उन्होंने कि हमारी हमारी जो हमारी जो मेमोरी बनती है ना, हमारी मसल मेमोरी होती है, ठीक है, वो मसल बिल्ड कर सकते हैं वो उन मेमोरीज के साथ, वो मसल मेमोरी बिल्ड होती है बार बार रिपीटिशन से रिपीटिशन से। जैसे स्कूल में हमने बहुत सारी चीज़ें की, टेबल्स याद किए या बहुत सारी चीज़ें की, वो तब याद हुई जब हमने बहुत बार रिपीट किया। हम कुछ भी गलत करते थे, ठीक, कुछ भी मिस्टेक की तो टीचर बोलते थे इसको पचास बार लिखो, और फिर इसके बाद कभी नहीं बोलते थे हम।
हम्म।
और वो लिखवाते भी इसलिए थे, वो पनिशमेंट नहीं थी, वो था वो एक थॉट कि अभी एक बार पचास बार लिखे तो कभी नहीं भूलेगा इसको, हमें लगता था वो पनिशमेंट है।
हम्म हमें पनिशमेंट लगता था। हम्म हम्म।
तो वहां ना वो वो रिपीटिशन से, चाहे वो रिपीटिशन आपके अफर्मेशन के थ्रू हो, अफर्मेशन भी तो स्टेटमेंट ही है जो आप लाइफ में चाह रहे हो, या फिर वो, वो पुराने बिलीफ के अपोजिट अफर्मेशन हो, चाहे वो I am affirmation हो, चाहे वो विजुअलाइजेशन के थ्रू आप नए इमेजेस क्रिएट कर रहे हो अपने सबकॉन्शियस में, नए पुराने इमेजेस को हटाकर आप नए इमेजेस क्रिएट कर रहे हो। तो ये जो सारे पैटर्न है एडिटेबल है, ये पॉसिबिलिटीज है। तो जब ये उस उस बुक किताब में भी हमने यही बताया, जो जो बुक से हमने सीखा और समरी में हमने यही सेम बात बताई, तो मुझे लगा बहुत आसानी से लोगों को समझ में आई, और जब वो समझ में आई तो लोगों ने इम्प्लीमेंट किया उसको। और मैंने देखा है कि उस पर I think हज़ारों कमेंट हैं फिलहाल उस पर, हज़ारों में कमेंट्स हैं जिसमें लोगों ने लिखा ल, देख, बोला कि हमारी लाइफ बदली इस वीडियो को देखने के बाद, क्योंकि हमने वो सारी चीज़ें करनी शुरू की जो हमें बताया गया है।
हम्म। राइट एक्चुअली कई बार ऐसा होता है बुक्स है ना एक आपको ना मतलब आप एक रास्ते पे चल रहे होते हो और कोई बुक है ना, ऐसा लगता है आपको एक मारती है सर पे थाड़, ये रास्ता गलत नहीं है, गलत है इधर भाई, ये वाले रास्ते पे जा।
हाँ। <laughs> करेक्ट।
और वो कई बार लोगों के लिए अलग अलग बुक्स होती है, जैसे मेरे लिए रिच डैड पुअर डैड थी, ये नहीं भाई यहाँ नहीं ऐसा जा।
हाँ। हाँ। ऐसे जाओ। हम्म हम्म।
तो आई थिंक वो पावर ऑफ सबकॉन्शियस माइंड भी ऐसी बुक बंद है, वो इतना पावर है जो कि ना वो रास्ता बदल देती है, भाई ऐसा नहीं ऐसा।
करेक्ट, बिल्कुल बिल्कुल।
एक आपके पूरा जो मेन कोर फंडामेंटल हमारे बिलीव्स है, हमारे जो थॉट्स है जिसके बेसिस पे हम एक्शन लेते हैं, वो चेंज कर देती है, राइट?
हाँ। हम्म। बिल्कुल, मतलब अभी तक जैसे कई बार क्या हुआ ना, हमने यही पढ़ा सबकॉन्शियस पावरफुल है, सबकॉन्शियस पावरफुल है, ठीक है पावरफुल है, लेकिन सबकॉन्शियस को भी आपको रिप्रोग्राम करने के लिए कॉन्शियस एफर्ट ही तो डालना पड़ेगा।
हम्म। हाँ।
बिना कॉन्शियस के आप सबकॉन्शियस भी रिप्रोग्राम नहीं कर सकते।
राइट।
हालांकि हम कहते हैं कि उसका जो रोल है वो फाइव परसेंट या टेन परसेंट या वन परसेंट है कॉन्शियस का, लेकिन वो रोल भी बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि उसी से बन रहा है।
हम्म। उससे ही बन रहा है पूरा।
क्योंकि मैं अफर्मेशन करने जब बैठता हूं, before I start visualising, before I start doing any activity, मैं कॉन्शियस एफर्ट लेता हूं।
हम्म।
कॉन्शियस एफर्ट से ही सबकॉन्शियस बिल्ड हो सकता है।
राइट।
तो वो ये बड़ा अलग था जो मेरे लिए अलग तरह से लर्निंग, क्योंकि मैंने सीक्रेट की वीडियो देखी और उसको समझना शुरू किया। पॉजिटिव सोचो, पॉजिटिव होगा, अच्छा होगा, लाइफ में ये सब करना है। लेकिन कई बार सिर्फ ये समझ में आया कि पॉजिटिव सोचना है क्यों है, पॉजिटिव सोच के होता क्या है, अफर्मेशन करके होता क्या है, वो कहाँ चेंज हो रहा है, उसकी इमेजेस कहाँ क्रिएट हो रही हैं। तो वो समझ में आया इस किताब में। वो मेरे को लगता है ये सीक्वेंस होना चाहिए, सीक्वल ही होना चाहिए ये एक दूसरे का। वो यहाँ समझ में आया कि यार ये इस तरह से ना थॉट बदल सकती है आपकी।
ओके। अच्छा अमित भाई, आपने पावर ऑफ सबकॉन्शियस माइंड ही बुक चुनी, ठीक है, तो मैं ये पूछना चाहूँगा कि ये बुक किन किन लोगों को पढ़नी चाहिए, किन लोगों के लिए बुक है आपके हिसाब से?
देखिए, मैं सबसे पहले तो कहूँगा कि ये सबसे पहले ना ये सभी स्टूडेंट्स को ज़रूर पढ़नी चाहिए, ज़रूर पढ़ो।
ओके।
I know बहुत सारी किताबें हैं, आपके एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, लेकिन ना ध्यान रखो कि ये जो वक्त है, ये वक्त ऐसा है कि हम एक ऐसी उम्र से निकले हैं जहाँ पर, या निकल रहे हैं जहाँ पर हमें बहुत कुछ अचीव करना है लाइफ में। लेकिन वो भी बोला जाता है कि छः सात साल की उम्र तक हमारा सबकॉन्शियस बिल्ड हो चुका होता है, हमारे थॉट्स हमारे दिमाग में घुस चुके होते हैं और उसी के पैटर्न के अकॉर्डिंग हम जी रहे होते हैं। अगर जितना अर्ली हम उन पुराने पैटर्न्स, गलत पैटर्न्स को, सबकॉन्शियस के जो गलत बिलीफ है उनको बदल लेंगे, उतना ज़्यादा अच्छा होगा, उतना आसान होगा।
हम्म हम्म
क्योंकि जर्नी ना, जिंदगी की जो लड़ाई है बेसिकली, वो शुरू ही हो रही है।
हम्म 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 हम्म
और अगर आप पहली ही बैटल जीत जाओगे तो आपको ना लाइफ को लीड करना बहुत आसान हो जाएगा।
राइट। हम्म। सही बात है, सही बात,
आप हर चीज को ऐसे देखने लगोगे कि यार ये तो मैं कर सकता हूं, ये हो सकता है।
सही बात।
अगर लोगों ने इसको अर्ली एज में कर लिया, बट लेकिन अगर बाई चांस अगर किसी से मिस हो भी गया है तो इट्स नेवर टू लेट, ये कोई देरी नहीं हुई है। अब मैंने इस इस किताब को I think thirty thirty two में पढ़ा था मैंने इसको, तो it is also fine, but ठीक है जितना जल्दी पढ़ लो, नहीं पढ़ी तो लेट में पढ़ लो।
hmm. राइट, जैसे कि बोलते हैं ना, it's hard to teach old dog new tricks, वैसे ही कई बार होता है हमारे साथ भी कि हम एक पैटर्न बन जाता है और वो जितना पैटर्न लंबे टाइम तक रहेगा उतना वो मुश्किल तोड़ना हो जाएगा।
<laughs> करेक्ट,
तो सबसे बेस्ट जो हमारा ऑडियंस हो सकती है वो स्टूडेंट्स है, क्योंकि आप अभी तक इतना वो स्ट्रॉन्ग पैटर्न नहीं बना, तो बेटर है पहले ही तोड़ लो।
हाँ,
और इसको मेंटालिटी के हिसाब से भी देखा जाए तो मुझे लगता है सब चीज़ की स्टार्टिंग मेंटालिटी से होती है।
करेक्ट,
सक्सेस की स्टार्टिंग आपकी मेंटालिटी से होगी, मैं बहुत बिलीव करता हूँ बात।
हाँ, बिल्कुल बिल्कुल करेक्ट,
पहला माइंडसेट आएगा, फिर माइंडसेट से एक्शन आता है उसके बाद। माइंडसेट ही नहीं रहेगा तो आप एक्शन तो लोगे ही नहीं। तो माइंडसेट आपका अच्छा बन जाएगा।
बिल्कुल।
आप ऐसा आपको लगता है ये बना देगा माइंडसेट अच्छा?
एग्जैक्टली हाँ हंड्रेड परसेंट हंड्रेड परसेंट क्योंकि क्या है ना, आप हर चीज़ में आप पॉजिटिव ढूंढ रहे हो पॉजिटिविटी देख रहे हो।
हम्म।
आप आप खुद सोचो, जब आप एक पॉजिटिव इंसान होते हो, आप ना, आप एक एक मैग्नेट बन जाते हैं। आपको ना अच्छा लगने लगता है, आपको, आपका कॉन्फिडेंस बढ़ने लगता है, आपकी बातें ना लोगों को अच्छी लगने लगती हैं। तो आप जब इस उम्र में ही, अर्ली एज में ही जब आप इस तरह के इंसान बनते हो और लोग आपको पसंद करना शुरू करते हैं ना, तो आपका कॉन्फिडेंस बहुत अच्छा होता है। फिर आपको ना हर चीज़ अचीवेबल लगती है। और मुझे लगता है वंडर्स ना लाइफ में वही लोग करते हैं जिनके अंदर बहुत कॉन्फिडेंस होता है, चाहे वो लोगों ने दिया हो चाहे आपने खुद बिल्ड किया हो।
राइट और ये बुक वो कॉन्फिडेंस बिल्ड करने में आपकी हेल्प कर देगी।
एग्जैक्टली।
चलो इसी कॉन्फिडेंस को बिल्ड करने के बाद सबसे बेस्ट लेसन पे आते हैं। सबसे बेस्ट लेसन इस बुक से आपने क्या सीखा?
मुझे मुझे वो बहुत ज़्यादा एक एपिसोड बहुत पावरफुल लगता है जिसमें बात की गई है अबाउट हमारे बिलीफ्स के बारे में, पावर ऑफ बिलीफ्स के बारे में। पावर ऑफ बिलीफ्स में अगेन जो हमारे पैटर्न है वो पैटर्न मिले हुए हैं हमारे पुराने थॉट से मिले हुए हैं, जिसमें ना हमें बहुत सारी चीज़ें लगने लगती हैं। तो क्या होता है, जब भी हम कोई इन्फॉर्मेशन क्रिएट करते हैं, सुनते हैं या या रिसीव करते हैं, वो इमेजेस के रूप में ना क्रिएट हो जाते हैं हमारे माइंड में, हमारे सबकॉन्शियस में। जैसे मैं किसी ने बोला एप्पल, तो मेरे को एप्पल की स्पेलिंग सुनाई नहीं देती, A double P L E नहीं सुनाई देता, मेरे को एप्पल की इमेज मेरे माइंड में आती है, हम देखने लगते हैं उसको बार बार।
दिखता है। हम्म हम्म हम्म
तो बहुत सारी इमेजेस हमारे सबकॉन्शियस में बैठने लगती है।
हम्म।
अगर मैं उन उस बिलीफ को बदलने के लिए उन इमेजेस को निकालना शुरू कर दूं, उनको बदलना शुरू कर दूं, तो मैं बहुत इजीली नई, जो कहते हैं नई मेमोरी क्रिएट कर सकता हूं, जो कि सक्सेस की तरफ मेरे को लेके जाएंगी, अबंडेंस की तरफ मेरे को लेकर जाएंगी। और इसमें मेरे को एक और चीज भी समझ में आई कि क्या होता है, बिलीफ बनता है बेसिकली हमारे कॉन्फिडेंस के साथ, जिस पर हमें विश्वास होता है, ठीक है। और कॉन्फिडेंस कहां से आता है? नॉलेज से आता है। नॉलेज कहां से आती है? अपनी स्किल्स पर काम करके, कॉन्शियस एफर्ट डाल के आती है। तो जितना ज्यादा हम अपनी नॉलेज पर काम करते रहेंगे, करते रहेंगे, करते रहेंगे, उतना ज्यादा हमारा बिलीफ बढ़ने लगता है। तो मैंने कभी तो किसी से एग्जाम्पल सुना था बहुत पहले, बहुत ही रेलेवेंट एग्जाम्पल था वो। उसमें उन्होंने बोला कि एक, एक ना बहुत सक्सेसफुल चार्टर्ड अकाउंटेंट है, ठीक है, बहुत सक्सेसफुल। अब आपको, आप उसको खड़ा कर दो, आप उसको बोलो यार एक काम कर, आप ना एक, एक कोई किताब है माइंडसेट बाय कैरल ड्वेक, आके इस पर किताब पर बोल दो। अब उनका वो फोटे नहीं है, उनका वो नॉलेज नहीं है, उस किताब को उन्होंने कभी पढ़ा नहीं है। तो जब वो स्टेज पर आके बताने लगेंगे तो घबराएंगे। अब वो एक्सपीरियंस इंसान है, लाइफ का बहुत एक्सपीरियंस है, काम का बहुत एक्सपीरियंस है, लेकिन जैसे ही मैंने उनका टॉपिक चेंज किया, मैंने उनको बोला सर आप बच्चे हैं छोटे, एसेट एंड लाइबिलिटी बताओ, एसेट लाइबिलिटी क्या होता है, बैलेंस शीट कैसे बनाई जाती है, पीएलएन कैसे बनाए जाते हैं, प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट कैसे बनाए जाते हैं। वो ऐसा बोलेंगे ना, उनको कोई स्किल की जरूरत नहीं है, ना उनको पब्लिक स्पीकिंग स्किल चाहिए, ना उनको कॉन्फिडेंस चाहिए, कुछ नहीं है, क्योंकि ये सब चीजें कहां से मिली? उनको नॉलेज से मिली है।
और बहुत ईजिली उनके लिए एक्सप्रेस हो जाएगा। तो वो बिलीफ बढ़ाने के लिए नॉलेज पे जो काम करना है वो मुझे समझ में आ गया। फिर मुझे ये भी लगने लगा कि मैंने उसके बाद ये भी समझना शुरू किया कि मेरे बिलीफ किस किस चीज़ के बारे में लो है। मेरे बिलीफ लो थे एक वक्त पर पैसे के बारे में कि यार कि पैसे ना, I am not good at money, पैसे मैनेज करना ना मेरे लिए थोड़ा सा डिफिकल्ट होता है। I am not, मैं बहुत ना टेक्निकल नहीं हूँ। ये भी एक वो था मेरे, मेरे पुराने बिलीफ में बड़ा होता। टेक्निकल मतलब कहाँ इन्वेस्टमेंट करनी है, कहाँ से प्रॉफिट आ सकता है, और मेरे को इसमें इंटरेस्ट भी नहीं आता है। IT में जब मैं था वहां भी मेरे पुराने बिलीफ्स थे। वहां पर मेरा एक बहुत ज्यादा बिलीफ था कि ना मैं कोर IT में कभी नहीं घुस सकता, मैं घुसना ही नहीं चाहता। मेरे को ना, मेरे को, अ, जो फंडामेंटल है या प्रोडक्शन साइड से मेरे को उस तरह से, उस साइड से काम करना है कि मेरा टेक्निकल उतना स्ट्रांग नहीं है, मेरा माइंडसेट वैसे काम नहीं करता। तो मेरे को फिर जब मेरे को ये समझ में आया तो मैंने प्योर कुछ नहीं किया, मैंने उस चीज़ को सीखना शुरू कर दिया। मैंने कॉन्शियसली टेक्निकल स्किल्स को और फाइनेंशियल स्किल्स को मैंने रोज एक एक घंटा देना शुरू किया कि इसके बारे में जानता हूँ। And I tell you within three months मेरे पूरे बिलीफ्स निकल चुके थे। मेरा नया बिलीफ था I am good at money, I know how money works, I know how, how it get multiplied, I know how technically IT thing works. मुझे सब समझ में आ गया। और वो मुझे समझ में आया कि it, it happened only because I worked on my knowledge, I took action there. तो वो सारी चीज़ें मुझे इस, इसमें पावर ऑफ बिलीफ वाला जो, अ, जो बिलीफ वाला जो चैप्टर है ना, मेरे को बड़ा, अ, इसलिए मैं ये इस बारे में सब, सब, हर जगह बात करता हूँ।
तो ये उसमें बताया गया कि ऐसा आप करो, नॉलेज के बेसिस पे आप अपने बिलीफ चेंज करो, राइट।
बिलीफ चेंज कर सकते हो,
ये बहुत, I think ये ना एक क्वेश्चन का आंसर है जो हम शायद क्वेश्चन करने वाले थे, हमने किया नहीं था। Ask, believe and receive.
receive, Receive, हाँ
तो आस्क और रिसीव के बीच में क्या करना चाहिए ताकि वो आस्क मिले?
हाँ
तो I think ये एक बहुत अच्छा उसका आंसर है कि आप नॉलेज लेना स्टार्ट करो।
जी बिल्कुल, हम्म, हम्म,
क्योंकि मैंने मैंने भी ये आंसर देने वाला था, मतलब कि जब आप नॉलेज लोगे आपका बिलीफ बढ़ेगा, कॉन्फिडेंस बढ़ेगा, कॉन्फिडेंस बढ़ेगा, बिलीफ बढ़ेगा, आप एक्ट करोगे और रिजल्ट्स मिलेंगे।
हम्म, हाँ
और कई बार लोग यही कर देते गलती, मतलब सीक्रेट ये सब पड़ गया, अगर वो बोल रहे कि सिर्फ सिर्फ सोच रहे हैं, वो एक्ट नहीं कर रहे।
बिल्कुल सही,
और एक्ट क्या करना है, कुछ नहीं तो नॉलेज लो एटलीस्ट, और एटलीस्ट नहीं वो बहुत कुछ है ना, राइट।
ना, करेक्ट, हम्म, एब्सोल्युटली।
कैसे लोगों को पता चलेगा कि उनका बिलीफ में प्रॉब्लम है या फिर उनका माइंडसेट में प्रॉब्लम है या फिर छोटा सोच रहा है या फिर कुछ ऐसा है, आप बता सकते हो?
देखो मुझे लगता है जो बहुत आसान है इसको समझना।
हम्म।
इसको कैसे समझा जा सकता है कि जब भी आप कुछ करने की कोशिश करते हो ना, बहुत सारे ना सवाल क्रिएट होते हैं। आपका फोकस ना अनकंट्रोलेबल पर जाता जाता है। मतलब क्या होता है हमारी लाइफ में दो चीज़ें, एक, एक कंट्रोलेबल है, दूसरी अनकंट्रोलेबल। कंट्रोलेबल मतलब जो मैं जिस पर काम कर सकता हूँ, अनकंट्रोलेबल जिसका कोई मेरा मैं कंट्रोल ही नहीं कर सकता, कुछ वेदर, आज पॉलिटिक पॉलिटिकली क्या हो रहा है? ईरान में इराक की वॉर हो रही है। मैं इस पर कुछ कर ही नहीं सकता। मेरा कंट्रोल में क्या है? मेरे कंट्रोल में है कि मैं अपनी लाइफ को कैसे लीड कर रहा हूँ, मैं अपनी सोसाइटी में कैसे पीस बिल्ड करने की कोशिश कर रहा हूँ, मैं आसपास क्या कर सकता हूँ, ये मेरे कंट्रोल में है है ना? कुछ चीज, कई बार क्या होता है, हम ना अपने से बाहर की ज्यादा चीजों को कंट्रोल करने की कोशिश कर रहे हैं और उसके बारे में लेकर स्ट्रेस्ड हो रहे हैं।
कंट्रोल करने की कोशिश करते हैं। हम्म हम्म हम्म।
बार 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 हम स्ट्रेस्ड है। तो जब तक आप उन चीजों के बारे में सोचते रहोगे जो आपके कंट्रोल से बाहर है, आप परेशान रहोगे। तो पहले तो उनको विड्रॉ करना पड़ेगा और ये आइडेंटिफाई करना पड़ेगा ये मेरे कंट्रोल में है, ये मेरे कंट्रोल में नहीं है। और जब ये आइडेंटिफाई आप कर लो तो आप जाकर अपने कंट्रोलेबल थॉट्स पर कॉन्शियस एफर्ट देकर आप जब काम करोगे तो उस चीज में ना सक्सेस को भी अचीव करना ना बहुत ही ज्यादा आसान हो जाएगा, बहुत ज्यादा। और मैंने भी अपने एक्सपीरियंस में यही महसूस किया कि एक वक्त होता है जब हम जब हम बहुत सारी चीजों के बारे में सोचते हैं, लेकिन ऐसा अक्सर तब ज्यादा होता है जब हम ना, हमारे पास बहुत सारा ना वक्त होता है, अनकंट्रोलेबल पर हम तभी फोकस करते हैं। और ना हम जो, हम ह्यूमन क्रिएचर बहुत अजीब सा है, इंसान ना बहुत अजीब से होता है। हम ज्यादातर ना अपनी, अपने मन में बहुत सारी कहानियां बना रहे होते हैं अपने आप को लेकर। आप ना अपने, अपने ही भाई को लेकर आप बना रहे होगे, कुछ तो आपकी बात हुई होगी और आपको लगता है अब ये मिलेगा तो कुछ तो बात हमारी झगड़ा होने वाला है कुछ। आप मन मन में क्या बनाओगे, अगर इसने मुझे ये बोला तो मेरे को ये बोलना है, अगर इसने मुझे ये बोला तो मैं पापा से शिकायत कर दूंगा, इसने मुझे बोला तो ये मेरे को, अब ये मन मन में चल रहा है, इतनी सारी चीजें चल रही हैं, और वो सामने आता है और वो कुछ बात ही नहीं करता है। और ये I guarantee, ये ज्यादातर लोगों, उन लोगों के साथ ज्यादा है जो जिनके पास टू लेस टू do है, बेसिकली बहुत कम कुछ करने को है, दे आर नॉट इतना ऑक्यूपाइड नहीं है और बहुत सोच रहे हैं, वो अनकंट्रोलेबल, और हर कोई ऐसी लीड कर रहा है। मम्मी ने फोन करके बोल दिया कि आके मैं बताती हूँ, और हम यही सोच रहे हैं अब मैं क्या बोलने वाला हूँ, मैं क्या बोलने वाला हूँ, मैं क्या बोलने वाला हूँ। मम्मी आई चलो ठीक है यार, कुछ बोला ही नहीं है उन्होंने।
हम्म,
अक्सर 90-95% जो चीजें हम सोचते हैं कि होंगी और मैं ये करूंगा, वो होती ही नहीं है कभी।
होती नहीं। राइट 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 बोलते हैं ना ऑल द सफरिंग जो है वो हमारे दिमाग में होती है।
हाँ
नाइन्टी फाइव परसेंट किसी ने तो बोला बुद्धा जी का या किसका तो कोट है सारे सफरिंग्स जो आते हैं वो इधर से आता है, हम बाहर से नहीं आता है।
हाँ इधर से आते हैं, हाँ, और बाहर से आते नहीं है।
हम्म।
रियल में कभी वो आने ही वाले नहीं है, हम एक्सपीरियंस करने ही वाले नहीं है।
राइट आई थिंक इसमें ना stop how to stop worrying and start living book में भी बताया गया कि ninety five percent of worries you think about will never happen in reality.
ये यही है, एग्जैक्टली यही है, करेक्ट,
और और होगा भी तो उतने लेवल पे नहीं होगा जितना शायद आपने सोच लिया होगा। बहुत मिनिमम चांसेस है कि होगा जो आप सोच रहे हो।
बिल्कुल सही जी, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
तो why to worry about that right. तो अ, ये भी आपने बहुत अच्छा इंटरेस्टिंग बात बोली कि यार मैक्सिमम लोग है ना इसी ज़्यादा सोचते क्यों है, बोलते ना एक हमारे में कहावत है खाली दिमाग शैतान का घर होता है, वो वसवसा डालता है।
हाँ हाँ हाँ
वसवसा मतलब नेगेटिव थॉट्स आते हैं, तो नेगेटिव थॉट्स आते रहेंगे जब आप खाली बैठे रहोगे ना कुछ नहीं करने के लिए, कुछ भी बेकार ही आएगा दिमाग में।
हाँ, अब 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 एक आप बताओ, आपका जो स्केड्यूल है, क्या हमारे पास स्कोप है
हम्म हम्म।
कुछ सोचना टाइम ही नहीं है।
बहुत ज़्यादा नेगेटिव सोचने का टाइम ही नहीं है।
अपने खाना खाने का टाइम भूख लग रही है चलो ये बाद में करते हैं इसको करेंगे। हम्म।
तो वो हमने ना, क्योंकि हमें पता है जो जो नेगेटिव थॉट स्पेस ले सकती है, हमने ना वहाँ पे भी कुछ ना कुछ डाल के रखा है, वहाँ जगह ही नहीं दिया हुआ है।
हम्म। राइट वो फुल ये ये बहुत प्रैक्टिकल बहुत इंपॉर्टेंट स्टेप है मुझे लगता है सबको करना चाहिए।
करना चाहिए।
और अगर आपको कुछ नहीं कर रहे हो तो एटलीस्ट सीखते रहो मुझे लगता है।
हम्म बिल्कुल।
जैसे कि अगर आपके पास कुछ प्रैक्टिकल जैसे भी हम पॉडकास्ट कर रहे हैं अगर आपका जैसे फिजिकल नहीं है तो at least learn positive things है ना सीखो जो ताकि क्योंकि वो उससे आपका कॉन्फिडेंस बिल्ड होगा।
हम्म। करेक्ट। बिल्कुल हाँ।
कॉन्फिडेंस बिल्ड होगा तो बिलीव होगा और वो हर चीज़ आपको एक्ट करने में हेल्प कर सकती है राइट और कुछ इसमें प्रैक्टिकल एक्सरसाइजेज है जो इस बुक में बताए गए हैं जो आपको लगता है पावरफुल लोगों को पता होना चाहिए?
बिल्कुल। एग्जैक्टली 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 देखो प्रैक्टिकल टेक्निक्स तो बहुत सारी चीज़ें बताई गई हैं। जैसे अगर बेसिक टेक्निक की बात करें तो दो तीन चीज़ों के बारे में तो बहुत बात हुई है। अफर्मेशन राइटिंग के बारे में बात हुई है, जो कि पूरी लॉ ऑफ अट्रैक्शन की टेक्निक की है, या विजुअलाइजेशन के बारे में बात हुई है, या फिर ग्रैटिट्यूड के बारे में बात हुई है। ये तीन टेक्निक्स तो ऐसी हैं जो कि बहुत बहुत पावरफुल हैं और जिनको आप रेगुलरली कर सकते हैं। बट ये ये लेकिन ये बहुत सारे लोगों को ऑलरेडी पता है इसके बारे में। इसमें ना एक बहुत अच्छी बात है, वो है सेल्फ टॉक के बारे में कि आप खुद से क्या बातें कर रहे हो। ये ये दुनिया की सबसे इंपॉर्टेंट कन्वर्सेशन है जिस पर सभी को वॉचफुल रहना चाहिए कि आप खुद से क्या बात कर रहे हो। अगर हमने, हम खुद से क्या बात कर रहे हैं वो उसको कंट्रोल कर लिया, हमारी पूरी दुनिया ना बदल जाती है।
जैसे कुछ एग्जाम्पल दे सकते हैं?
जैसे फॉर एग्जाम्पल जब हम आ, कुछ भी करने की कोशिश करते हैं, हम लाइफ में कुछ बहुत बड़ा करने की कोशिश कर रहे हैं, तो बहुत सारे ना डाउट आते हैं। ठीक है, आप आपने बोला कि यार मेरे को ना, मेरे को इंटरव्यू क्रैक करना है एक जगह जाकर। आपने बोला चलो ठीक है यार, अब इंटरव्यू क्रैक, इंटरव्यू जब आप क्रैक करने की कोशिश कर रहे हो, सीवी फॉरवर्ड कर रहे हो, आपके अंदर ना बहुत सारे थॉट्स आ रहे हैं, यार ये पता नहीं होगा या नहीं होगा, पता नहीं मैं कर पाऊंगा नहीं कर पाऊंगा, ऐसा तो नहीं है मैंने ज़्यादा पैसा मांग लिया है, ऐसा तो नहीं है ये पोजीशन ऐसी है जो मैं डिजर्व नहीं करता। अब जब ये सारे कन्वर्सेशन आपके चल रहे हैं ना, मैं हमेशा एक बात बोलता हूँ कि जो सबकॉन्शियस माइंड होता है वो सबकॉन्शियस माइंड से बात करता है, हमें नहीं पता चलता। सामने वाला इंसान ना कुछ तो उसकी सिक्स सेंस हो जाती है। वो कहते हैं कि जैसे हम पहले किसी से मिलते हैं, पहले के छह सेकंड में वो इंसान हमारे बारे में कुछ ना कुछ परसेप्शन बना चुका होता है। उसके बाद कई बार मैंने इवन आईएएस के ऑफ you know IAS के एग्जाम में मैंने इतनी बार में देखा है कि उनसे सिर्फ एक सवाल पूछा गया। मैंने बहुत लोगों के इंटरव्यूज देखे जिन्होंने आईएएस क्रैक किया, उनसे सिर्फ एक सवाल किया गया, और वो सवाल क्या था कि आज आपने सुबह नाश्ते में क्या खाया है।
अच्छा।
और उससे सच में मतलब ये it is it is a kind of मतलब ये कोई बता रहा था जिन्होंने शेयर किया ये कि उनका नहीं हो पाया, और उसने शेयर किया कि मेरे एक फ्रेंड है जिसका हो गया, उससे ये सिर्फ एक सवाल पूछा गया था। अब ये क्या, कुछ लोगों को लग रहा है कि क्या चीज बात कर रहे हैं, but this is real story, YouTube पर ही है ये सब।
कहीं ना कहीं क्या होता है ना कि बहुत सारे जो एक्सपीरियंस लोग होते हैं ना, उनका जो सबकॉन्शियस पूरा एक्टिव होता है, वो हर चीज़ देख रहे होते हैं। हाव भाव हर चीज़ देख रहे होते हैं।
हम्म।
उनके खुद की सबकॉन्शियस एक खुद वो एक अलग वाइब्रेशन पर होता है। जैसे ही वो
तो मतलब वो एक ही क्वेश्चन में जज कर लेते कि बंदा अच्छा है कि नहीं है और खाना जैसा क्वेश्चंस पे।
एब्सोल्युटली खाने बहुत मतलब बहुत सिली सिली आप खुद सोचो ना कितने सारे I am sure जो लोग देख रहे हैं पॉडकास्ट आप आप किसी इंटरव्यू के लिए गए कितने सारे गलत जवाब दिए फिर भी आप सिलेक्ट हो गए। आपको पूरा पता था मेरे को सिलेक्ट नहीं कर रहे फिर भी आपको सिलेक्ट कर लिया। पता है क्यों? कुछ देखा होगा उसने कि यार ये कर लेगा कोशिश तो कर रहा था ये। ये तो कुछ लोग ना जो जो वहाँ पर होते हैं वो सही सोच रहे होते हैं वो सही जज कर रहे होते हैं हमें। ऐसा नहीं होता कि कोई गलत गलती से कोई गलत जज हो जाता है। तो ये ये जो पैटर्न को समझते हुए ये उन बिलीव्स को समझते हुए जब आप अपनी अपनी सेल्फ टॉक को ना चेंज करना शुरू कर दो सेल्फ टॉक को बदलो। आपने आप ये क्यों नहीं सोचना शुरू करते कि अगर हो गया तो? अगर जॉब के लिए जा रहे हो जॉब तक सोच रहे थे नहीं नहीं कर पाओगे अगर हो गया तो ये क्या सोचो फिर क्या कैसे माइंड में आएगा? हो गया तो मजा आएगा यार। और अगर हो गया तो सैलरी बढ़ जाएगी यार। और अगर हो गया तो घर के पास जॉब हो जाएगी यार। अगर हो गया तो शादी के लिए अच्छी लड़की मिल जाएगी यार। अगर हो गया तो अगर ये थॉट हमने अपना ली और अपने सारे सेल्फ टॉक जो नेगेटिव सेल्फ टॉक है उनको रिप्लेस कर दिया विद पॉजिटिव सेल्फ टॉक धीरे धीरे नहीं हमारी हैबिट बन जाएगी। फिर ना ही वो सेल्फ डाउट रहेगा। बिलीफ आपको नॉलेज से आ जाएगा। फिर आपको ना मैनिफेस्ट करने में दिक्कत नहीं आएगी। तो सेल्फ टॉक मुझे लगता है वर्ड्स ना बड़े पावरफुल होते हैं। मतलब क्योंकि देखो आप सोच भी रहे हो कुछ भी किसी के बारे में सोच रहे हो वो कहीं ना कहीं आप ना कोई बात सोच रहे होगे किसी से कोई बात हुई होगी या कोई बात होने वाली होगी ये वर्ड के रूप में ही मिलता है आपको। वर्ड से आ रहा है इमेज में इमेज में बन रही है उसकी बार बार।
इमेज बन रही है उसकी। हम्म हम्म।
Word to image word to image और हमें पता ही है कि सबकॉन्शियस जो माइंड है वो वो इमेज स्टोर करता है।
हम्म। हम्म।
वो मेमोरी एज अ उनकी मेमोरी इमेज ही है।
समझ रहा हूँ। सब इमे, इमेज के फॉर्मेट में हमें याद रहती है चीज़ें।
करेक्ट तो वहाँ वो रिप्लेस करते रहो आप देखो पूरा रिप्रोग्राम हो जाएगा आपका subconscious hmm
Right. Make sense make sense. I think ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है अपनी लाइफ में कभी भी चेंजेस लाने के लिए।
हाँ।
वर्ड्स क्या बोल रहे हो क्या नहीं बोल रहे हो।
बिल्कुल सही।
राइट।
क्योंकि मैंने तो ये भी देखा है मैं आपको बताता हूँ इतना इतना पावरफुल होता है ये वर्ड मेरे पहचान में एक पर्सन है उन्होंने वो ना अपने काम में उनका जो ऑफिस में एट्रिशन रेट जो था वो बड़ा ख़राब था।
हम्म।
मतलब लोग आते थे ज्वाइन करते थे उनको जल्दी चले आते थे आते थे चले आते थे आते मतलब एम्प्लॉय में एम्प्लॉय को टिक ही नहीं रहा था उनके पास। तो ऐसी हमारी कैजुअली बात हुई बहुत बहुत टाइम पहले की बात है।
तो वो उनका उनकी क्या आदत थी? बहुत मज़ाक में। क्या है यार तो एक नंबर का गधा है क्या? वो हर किसी से बात कर रहा है।
हम्म।
और जब मैंने जब मैं एक बार उनके ऑफ़िस गया बहुत अच्छे दोस्त हैं। तो जब मैं उनके ऑफ़िस गया और जब उन्होंने शेयर किया यार लोग टिकते नहीं है यार। तो मैंने कहा आप पता क्या होता है एक अच्छा खासा इंसान ना आप उसको गधा बना देते हो यार। आपके वर्ड्स में ना पावर है। और जब आप एक एक हर वर्ड ना मैं ये नहीं कह रहा हूँ गधा एक गलत जानवर है मैं वो नहीं कह रहा हूँ बट एक गधे को रिलेट किससे करते हैं? वो वाइब्रेशन आप उस उस इंसान को दी और उसे खराब वो वाइब्रेशन गई उसके पास। वो कितना भी अच्छा होगा वो बोलेगा यार आपको जब समझना ही मुझे गधा है मैं करूँ ही क्यों फिर?
हम्म। हम्म। राइट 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 कंप्लीटली और कई बार इसकी वजह से उसका भी बंदे का भी परफॉर्मेंस ख़राब हो जाता है।
हाँ
मतलब दो टाइप के टीचर्स होते हैं, मैंने खुद ने नोटिस किया, मैंने एक्सपीरियंस किया। अगर एक टीचर हम कुछ सीख रहे हैं और बोले नहीं हो पा रहा है तेरे से, क्या कर रहा है अभी, तो हुआ था अभी सिखाया था नहीं हुआ, वो जब नेगेटिव बोलते हैं ना तो वो आ जाता है अपने, अपन उससे कॉन्शियस हो जाता है, तो हमारा कॉन्फिडेंस लो हो जाता है, कॉन्फिडेंस लो होगा परफॉर्मेंस लो हो जाता है, और ये हर चीज़ में, लाइफ के हर एस्पेक्ट में। और वहीं पे दूसरे कुछ होते हैं एनकरेजिंग होते हैं, डिस्करेजिंग होते हैं, कुछ एनकरेजिंग होते हैं। जब एनकरेजिंग वर्ड्स बोलते हैं कि हाँ हाँ तूने बहुत अच्छा किया, ये चीज़ सिर्फ ठीक कर ले, सेम ही चीज़ है, वो भी उसने भी वही बोला कि ये चीज़ ख़राब कर, बट बोलने का लहजा अलग था, तो इधर से कॉन्फिडेंस बिल्ड हो गया कि हाँ मुझे आता है, बस मुझे ये चीज़ को सही करना है, तो वो और रहेगा।
हाँ। सही करने की ज़रूरत है।
वो एक इंपॉर्टेंस, जब जिससे भी बात करें अगर आप उसको अच्छा फील करा देते हो तो वो भी अच्छा फील करेगा, आप भी एक पॉजिटिव एनवायरनमेंट आ जाएगा, I think सो.
हम्म हम्म। आप भी अच्छा लगोगे। एग्जैक्टली एग्जैक्टली करेक्ट हम्म हम्म।
तो वो बहुत इंपॉर्टेंट है और वो वर्ड से ही हो जाता है। वर्ड्स भी बोलते हैं ना, फोर एग्रीमेंट बुक भी है, उसमें बताया वर्ड्स का पावर है, एक एग्रीमेंट वर्ड्स के बारे में, वो एक टू एच स्वॉर्ड जैसी होती है, तो वो आपको काट भी सकती है और आप उससे लड़ भी सकते हो, बट उसको कैसे यूज़ करना है वो आपके ऊपर है।
हाँ हाँ हाँ। करेक्ट हाँ हाँ। करेक्ट हम्म।
तो ये चीज़ भी इस पावर ऑफ सबकॉन्शियस में बताई गई है।
एब्सोल्युटली
और कोई ऐसी स्टोरी है पावर ऑफ सबकॉन्शियस माइंड में जो आपको स्टिक कर गई कि यार ये कहानी बड़ी इंटरेस्टिंग सी थी, ऐसा कुछ?
देखिए पावर ऑफ सबकॉन्शियस माइंड में तो वैसे तो बहुत सारी स्टोरी दी गई है लेकिन मुझे ना एक एक स्टोरी याद आ रही है आई थिंक वो सीक्रेट में थी जिसमें एक पर्सन ना प्लेन से प्लेन से प्लेन एक्सीडेंट होता है और उसकी इतनी सारी हड्डियाँ टूट जाती हैं और मतलब डॉक्टर बोल देता है ये शायद बचेगा भी नहीं। बिल्कुल भी बचने का स्कोप ही नहीं है उसके अंदर। वो अपने आप को ये बोलता है कि मैं इस क्रिसमस को मैं अपने घर जाऊँगा। And it was a span of almost a year वो बोलते नहीं भाई कहते मैं चल के जाऊँगा। कह रहे चल के आप आप बचोगे तब जाओगे ना और चलना तो बहुत दूर की बात है। और वो कंसिस्टेंटली जब तक वो हॉस्पिटल में रहा उसने एक जो एनवायरनमेंट क्रिएट किया पॉजिटिव बातें की अपने लिए बोलता रहा कि मैं मैं क्रिसमस पे जाऊँगा मैं क्रिसमस पे जाऊँगा मैं क्रिसमस पे जाऊँगा। वो exactly on the Christmas day उसका डिस्चार्ज होता है।
और ये कहीं नहीं है, ये बात उसने क्या किया ना, बार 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 अपने सबकॉन्शियस को एक मैसेज दिया कि मैं ये करने वाला हूँ, मैं ये होने वाला हूँ, ठीक है। और मुझे लगता है, और ये बहुत बड़ी टेस्टिमनी बन गई थॉट प्रोसेस से, अपने अपनी सोच से अपनी किसी बीमारी को ठीक करने की। आज के टाइम में इतनी सारी इतनी सारी तरह की प्रॉब्लम है, और ये आज के टाइम में हमें ये कहीं ना कहीं समझ में आ रहा है कि जो भी चीज़ें हैं, जो भी दिक्कतें हमारी हैं, इसकी इसकी शुरुआत कहीं ना कहीं हमारे माइंड से होती है, ठीक है। And then it's get into gut, you know. तो वो अभी रिसेंटली हमने एक पॉडकास्ट किया विद राम वर्मा सर के साथ, वो बहुत बात करते हैं माइंड गट कनेक्शन पे, है ना।
हम्म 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 हम्म। गट हेल्थ की हाँ हाँ हाँ।
तो जब, और उसमें मेरे लिए बड़ा सरप्राइजिंग था वो वो एपिसोड ही। तो रिसेंटली मेरे को उसको जानने को मिला, समझ में आया। तो उन्होंने बोला कि जो हमारा गट है, it is a second brain, मतलब एक एक कॉर्ड से वो ये यहाँ कनेक्टेड है।
हाँ सेकंड
तो अगर आप यहाँ से परेशान हैं तो स्टमक खराब रहेगा, गट खराब रहेगा, गट खराब है तो आपका दिमाग खराब रहेगा।
सही
और माय गॉड, मैं सोच रहा हूँ यार ये क्या सही साइंस है ये, मतलब सच में। और ऑब्वियसली इतने रिसर्च हैं, डॉक्टर ने किताब लिखी है।
सही।
तो मैंने जब उसको जाना तो मुझे समझ में आया कि भाई इट इज़ इट इज़ और इसके बाद मुझे एक और चीज़ समझ में आई कि बहुत सारे लोग बोलते हैं कि what is more important, mental health, physical health. लेकिन उस पहली बार, मतलब ये कुछ महीनों पहले हुआ था, मैं पहली बार मैंने ये बोलना शुरू किया physical health. But when, because when you are physically fit, your subconscious is half built already. क्योंकि आप ना फिजिकली इतने फिट होते हो, आपका ना कॉन्फिडेंस का जो लेवल होता है वो अपने आप अलग ही होता है।
True true.
It gives you so much of so much of dopamine, it gives you so much of energy when you when you focus on your physical health.
Right. Right right.
तो ये ये कहीं ना कहीं जो ये जो टेक्स्ट नए एपिसोड्स, और, और राम वर्मा सर ने बोला कि थोड़े दिन बाद, अभी तो यहाँ ब्रेन बोल रहे हैं, थोड़े दिन बाद इसी को ब्रेन बोलने वाले हैं, आने वाले दस साल में कह रहे हैं लिखवा लो मुझसे, यही बोलेंगे सब लोग। तो मैंने कहा यार ये बहुत बहुत अच्छी और बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, और अगर हम सब लोग इन सब चीज़ों पर ध्यान दें तो हम आधे से ज़्यादा लोग तो बीमार नहीं पड़ेंगे। और उन्होंने एक और बात अच्छी बात बोली कि भैया be your own doctor in in today's age. तो आज के दौर में आपको खुद का डॉक्टर बनना पड़ेगा। बट डॉक्टर मतलब कि बहुत सारे लोग ना बहुत कुछ बता रहे हैं, एलोपैथी में कुछ बताया जा रहा है, होम्योपैथी में कुछ बताया जा रहा है, आयुर्वेद में कुछ बताया जा रहा है, लेकिन ना बहुत सारे रिसर्च ना इनकम्प्लीट से ही हैं। आपको ना खुद जानना पड़ेगा कि क्या चीज कैसे काम करती है। आपको आपको रिसर्च खुद करनी पड़ेगी कि होता क्या है, आपके गुड बैक्टीरिया बैड बैक्टीरिया क्या हैं, वो कैसे काम कर रहे हैं, आपकी लाइफ में क्या चीजें हैं जो आपके सबकॉन्शियस को बिल्ड करने में हेल्प कर रही हैं, क्या आपके न्यूरॉन्स बिल्ड कर रहा है, क्या आपके क्या आपके सेल्स बिल्ड करने में आपको उसमें हेल्प कर रहा है। क्योंकि क्या हो रहा है आज के टाइम में, तो पहले हमारे जो थोड़े आप देखो कुछ साल पहले जाओ तो पहले थॉट हमारा ये होता था कि यार आप ना अच्छा खाना खाओ, अच्छा खाना खाओ, अच्छा खाना खाओ, तो आप आपके न्यूट्रिशन सारे के सारे मिलेंगे तो आपकी लाइफ अच्छी हो जाएगी, बढ़िया, आप हेल्दी हो जाओगे। अब क्या हो गया है, कम खाना खाओ, न्यूट्रिशियस खाओ, एक टाइम लिमिट के अंदर खाओ, सूर्यास्त के बाद खाओ और सूर्य सॉरी सूर्योदय के बाद खाओ, सूर्य अस्त के से पहले पहले आपको खाना है खाना। अब ये अलग डिफाइन हो गया जो कि पुराने लोगों में होता था। तो कहीं ना कहीं मैं ये समझ रहा हूँ कि ये जो बहुत सारी चीज़ें चल रही हैं, जो कि मैं नहीं बोल रहा हूँ सब कुछ गलत है या सब कुछ सही है, हर किसी को आप आज के टाइम में जानना चाहिए, समझना चाहिए, तभी जाकर वो चीज़ों को अपनी लाइफ में या बाकी चीज़ों पर कंट्रोल इंक्रीज कर सकता है।
राइट राइट मेक sense. अब राइट राइट आई थिंक ये राम सर के साथ मैंने भी जब पॉडकास्ट किया था ना, ये मेरे को भी बहुत फैसिनेटिंग लगा था कि ये अब बोलते हैं गट फीलिंग, गट फीलिंग तो यहाँ से आते हैं, गट फीलिंग से बोलते हैं ना, तो वहाँ से आता है कि ये करना चाहिए नहीं करना चाहिए, तो वो भी आपका ब्रेन है।
हाँ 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 करेक्ट
यहाँ बहुत सारे और कितना trillions of trillions of micro organisms है, तो उनका भी कुछ है, वो वो भी हमें बताते हैं।
करेक्ट है।
तो आप क्या खाते हो बहुत इंपॉर्टेंट है।
हम्म।
पावर ऑफ सबकॉन्शियस माइंड की और अगर हम बात करें तो अगर किसी को समझना है power conscious mind, subconscious mind, subconscious mind होता क्या है, अगर थोड़ा क्विकली डिफाइन कर दें हम।
देखिए सबकॉन्शियस माइंड सब एक एक ऐसी चीज़ है जो पहला चीज़ ये समझना पड़ेगा कि हमारे दो ब्रेन होते हैं, एक तो होता है कॉन्शियस और एक होता है subconscious. Conscious is basically nothing but analytical जो माइंड होता है, जो सोचता है या जो जो चीज़ों को समझता है या उसको ट्रांसलेट करके हमें समझाने में मदद करता है। लेकिन बैकग्राउंड में सारा का सारा काम कर रहा होता है सबकॉन्शियस। तो तो बेसिकली ड्राइवर तो कॉन्शियस ही है जो ड्राइव करता है, लेकिन पीछे का जो पूरा ऑपरेशन है, जहाज को चला रहा है, वो सबकॉन्शियस चला रहा है पूरा, ठीक है। सबकॉन्शियस जो है वो हमारी लाइफ को ना, लाइफ को एक सक्सेसफुली लीड करने में हेल्प करता है। सबकॉन्शियस एक एक तरह से ऐसे पैटर्न्स हैं जो हमें ये बता रहे हैं कि हम फ्यूचर में क्या अचीव करने वाले हैं और क्या अचीव नहीं करने वाले हैं, क्योंकि वो इमेजेस हैं सारी सारी सबकॉन्शियस में सारी सारी हमारी इमेजेस पड़ी हुई हैं, सबने पहले भी डिस्कस किया। अब अब बहुत सारी चीज़ें क्या होती हैं कि over the period of time हम बहुत सारी चीज़ें रिसीव करते रहते हैं और और चाह के ना चाह के सबकॉन्शियस में डालते रहते हैं, डालते रहते डालते रहते हैं। लेकिन क्या होता है कि हम हमने ना कभी ये नहीं समझा कि किसको फिल्टर करना है, किसको नहीं करना है, नहीं करना है, क्योंकि हमें लगता है कि यार अगर कहीं से कोई इन्फॉर्मेशन आ रही है उसको हम कंसिस्टेंटली रिसीव ही कर रहे हैं। लेकिन अगर हमने इस पर फिल्टर लगाना सीख लिया तो हम अपने सबकॉन्शियस को बहुत ही एक ऐसी चीज़ है ना, मतलब हमें ना शायद उस, हो सकता है उसको रिप्रोग्राम करने की भी जरूरत ना पड़े। हमने अगर उसको फिल्टर कर लिया तो मतलब हमें ना
किन चीज़ों को फिल्टर करना है?
फिल्टर मतलब अगर कोई भी थॉट आ रहा है, जैसे मैंने जैसे अभी हमने बात की कि be your own doctor. Doctor doesn't mean कि आप खुद का इलाज करने लग जाओ, वो मतलब नहीं है यहाँ पर। मतलब आप कोई भी थॉट आ रहा है, are you verifying that thought? अगर मान लो आप, आपको सेल्फ डाउट आया, आपको लाइफ में बहुत कुछ करना है और आपको सेल्फ डाउट आ रहा है, आपको पता नहीं चल रहा है कि मैं क्या करूं मैं क्या नहीं करूं, तो आपको क्या करने की जरूरत है? आपको ये जानने की जरूरत है कि क्या किसी ने जो मेरे जैसा था या मेरी जैसी प्रोफाइल का था या मेरी जैसे बैकग्राउंड से था, क्या किसी ने ऐसा कुछ किया है?
तो वो आप बहुत जल्दी इजीली रिलेट करोगे। वहाँ तक जहाँ मैं पहुँचना चाहता हूँ वहाँ तक आज तक कौन कौन लोग पहुँचे हैं, आप उनका रेफरेंस लो। इसलिए तो बोलते हैं केस स्टडी पढ़ो, पॉडकास्ट देखो, कंटेंट कंज्यूम करो, किताबें पढ़ो। ये इससे ना आप ये रिलेट, आप ना लोगों से रिलेट करने लगते हो। यार ये तो यार अगर मार्क जुकरबर्ग कर रहा है यार, मेरे अंदर भी तो इसी तरह से पैशन था यार, मैं भी तो कुछ करना ही चाहता था, ठीक है यार, ये आर्टिस्ट है यार, इतना अच्छा आर्टिस्ट है, मेरे मैं भी तो बहुत अच्छा था। तो आप क्या कर रहे हो ना कि यार हर कोई इंसान जब देखता है ना जब, तो आपको ना अपनी जैसी कहीं ना कहीं पे एक कहानी मिल जाती है और फिर ना आप वहां पर फिल्टर करने लगते हो और आप अपनी, आप अपनी सारी कन्वर्सेशन को, सेल्फ टॉक को, इमेजिनेशन को आप फिल्टर करके आगे भेजते हो, प्रोसेस करते हो, अपने सबकॉन्शियस में डालते हो।
एक कहानी, राइट। हम्म। हम्म।
और इसी के जरिए मुझे लगता है कि लोग अपना, अपने जो, जो कुछ भी रिसीव कर रहे हैं उसको फिल्टर कर सकते हैं और फिल्टर करने के साथ साथ आप उसको ना उस और स्ट्रांगली उसको स्ट्रांग भी बना सकते हो आप, ना कि जस्ट फिल्टर कर सकते हो। स्ट्रांग मतलब कि मतलब आप पत्थर, पत्थर पे लकीर बना लो उसको कि लाइफ के रूल यही होने चाहिए यार। और ये नहीं कह रहा हूँ कि एडिटेबल नहीं होने चाहिए, over the period of time कुछ बेहतर चीजें आती रहती हैं। जैसे आज से दस साल पहले जो मेरे स्ट्रांग बिलीफ्स थे आज नहीं है, हो सकता है आने वाले दस साल में भी मेरे बिलीफ्स नहीं होंगे, बस मेरा वैल्यू सिस्टम सेम रहेगा, मेरे वैल्यू सेम रहेंगे, लेकिन मेरे बिलीफ्स हो सकता है बदलेंगे। क्योंकि क्या हो रहा है, ये सब चीजें बदल रही हैं, वक्त बदल रहा है, चीजें बदल रही हैं, लोग बदल रहे हैं, अडेप्ट और वो करना पड़ेगा, हमें अडेप्टेबल होना पड़ेगा, चीजों को समझना पड़ेगा।
हम्म। हम्म। अडेप्टेबिलिटी। हम्म।
और मुझे ऐसा बार बार लगता है जब हम बहुत सारी किताबें पढ़ते हैं तो ये चीज़ बार बार समझ में आती है कि यार हर किताब में ना वैसे तो बेसिक प्रिंसिपल सक्सेस के सेम है, लेकिन ना वो एक पर्सपेक्टिव आपको ना कुछ देता है।
हम्म। डिफरेंट रहता है।
जो मैं आपके पर्सपेक्टिव के बारे में बात करता हूँ कि यार आपका पर्सपेक्टिव सही है यार, एंड वो it it came from reading lot of different you know lot of works, lot you know understanding lot of authors, और ये, ये आपको ना एक स्पार्क देता है।
बात की है। हम्म।
फिर आप कहते हो कि नहीं चलो इसको साइड करो। जैसे पहले, पहले शुरू में थॉट आया लॉ ऑफ अट्रैक्शन को लेकर कि सिर्फ सोचो, फिर बाद में थो, थोड़े दिन बाद जब उसी किताब को the secret को मैंने दोबारा पढ़ा, उसमें मैंने पाया, अब जैसे सीक्रेट किताब मान लेते तीन सौ पेज की किताब है, उसके अंदर दो पेजेस पर ऐसा लिखा हुआ है कि आपको इंस्पायर्ड एक्शन करना है, छोटा सा चैप्टर है, इंस्पायर्ड एक्शन लेना है, आपको वो एक्शन लेना पड़ेगा। अब ये जो अब तीन सौ पेजेस में वो खो गया। पूरी दुनिया में सबसे पॉपुलर है the secret, law of attraction की, मैनिफेस्टेशन की, लेकिन हर किसी का ये बिलीफ क्यों है कि लॉ ऑफ अट्रैक्शन सिर्फ सोचने के बारे में है? यानी कि कहीं ना कहीं वो दो सौ तीन सौ पेजेस में वो दो पेजेस चले गए, लेकिन जब उसको दोबारा पढ़ना शुरू किया तो समझ में आया कि नहीं तो बात करते हैं, उतनी नहीं कर रहे हैं बट करते तो हैं, मिस नहीं किया उन्होंने कहीं पर भी कुछ भी।
हम्म। करते हैं वो लोग भी, एक्शन भी करते हैं, हाँ। राइट। समझ रहा हूँ मैं, हाँ। ये मैंने भी नोटिस किया था। कई बार लोग है ना वो जो पूरी बुक का सिर्फ बड़े बड़े चैप्टर्स याद रह जाते हैं, वो एक पर्सपेक्टिव से उनको पकड़ते हैं, कुछ चीज़ें मिस भी हो जाती है।
हम्म मिस, हाँ एक बहुत दिया हुआ है, एक, एक बहुत अच्छी किताब है यूनिवर्स हैज your back.
हम्म, बट वो दिया हुआ है उसके अंदर। हम्म। हम्म।
आ, कौन गैब्रियल गैब्रियल करके उनके ऑथर हैं, बहुत अच्छी ऑथर, बहुत अच्छी किताब है। मतलब उसमें ये, उसमें तो मेरे को यही समझ में आया कि भाई आप करते रहो, आप, भैया ब्रह्मांड आपके साथ है, वो आपके पीछे है, जो, जो देख रहा है, आप अपना जो कर्म कर रहे हो उसके पीछे है कोई ना कोई, एंड वो आपको उसका फल जरूर देगा। आप टेंशन क्यों ले रहे हो? आप उस उस फेथ के साथ, उस लीप ऑफ फेथ के साथ करते तो रहो। हाँ हाँ <laughs> करेक्ट।
तवक्कल बोलते हैं हमारे। हम्म हम्म हम्म
तो अब अब जब आपको ये लगता है कि नहीं है मेरे पास, मेरे साथ आशीर्वाद है, मेरे साथ लोग हैं, मेरे साथ ब्लेसिंग्स हैं, और भगवान मेरे साथ है, तो मेरे को क्या ही डर है यार। तो मुझे लगता है कि जो आपकी मैनिफेस्टेशन की जो जर्नी है ना, वो बहुत आसान हो जाती है।
हम्म राइट मेरे को लगता है ना ये सारी बातें हमें ना कहीं ना कहीं स्पिरिचुअलिटी की तरफ लेके जाती है। स्पिरिचुअल लॉ ऑफ अट्रैक्शन मेरे को स्पिरिचुअलिटी से काफ़ी नज़दीक रहता है। और स्पिरिचुअलिटी का मतलब क्या है मेरे हिसाब से? योर कनेक्शन विद गॉड, जिसे कई बार यहाँ लॉ ऑफ अट्रैक्शन के इधर पे यूनिवर्स बोलते हैं, क्योंकि वो वाला भगवान ये सब नहीं करना चाहते वो लोग, तो वो लोग यूनिवर्स यूनिवर्स ज़्यादा बोलते हैं ताकि सब को कवर हो जाए।
हाँ। हम्म। हाँ हाँ करेक्ट करेक्ट। हम्म। सब कुछ कवर हो जाए। <laughs>
<laughs> तो बट मुझे लगता है वो स्पिरिचुअलिटी का ही बेसिस है इस पे।
हम्म, नहीं बिल्कुल, मुझे लगता है बहुत डीप कनेक्शन है स्पिरिचुअलिटी का, क्योंकि देखो spirituality is is connecting with God.
और वो
Not necessary आप पूजा कर रहे हो, भगवान को मान रहे हो, बट आप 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 समझते हो कि एक सुप्रीम पावर है, चाहे वो भगवान के रूप में है, चाहे वो किसी के भी रूप में है, लेकिन एक सुप्रीम पावर है। आप जब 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 हम स्पिरिचुअलिटी के और अगले लेवल पर जाते हैं तो हमें समझ में आता है स्पिरिचुअलिटी कोई डिफिकल्ट, कुछ कॉम्प्लिकेटेड चीज नहीं है।
सिंपल है।
स्पिरिचुअलिटी इज अबाउट आपका सभी के बारे में सही सोचना, स्पिरिचुअलिटी। अपना इंटरेस्ट होना किसी भी चीज में सही है, लेकिन किसी का गलत नहीं सोचना, ये भी, ये स्पिरिचुअलिटी है। पर्सपेक्टिव है कि जब आप ना, आप जितनी वैल्यू आप अपनी करते हो, आप उतनी वैल्यू दूसरों की करते हो, आप सबको समान समझते हो, आप सबकी वैल्यू सिस्टम का ध्यान रखते हो, उसकी रिस्पेक्ट करते हो, क्योंकि वैल्यूज लोगों की अलग होती हैं, जगह अलग होती है, लोकेशन अलग, बहुत सारी चीजें हो सकती है। लेकिन जब आप उसको, जब आप सबको ना एक जैसा समझते हो कि हम हम सब भगवान के बच्चे हैं और हम सब एक हैं, तो आपने सबको ना एक, एक, एक ना इक्वल नजरिए से देखने लगता है। मुझे लगता है स्पिरिचुअलिटी ही है, और क्योंकि यही तो यही तो भगवान कह रहा है कि सब एक है।
हम्म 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 नहीं आई थिंक आई थिंक इस पे मेरा थोड़ा सा डिफरेंट पर्सपेक्टिव है, जो कि ओवरऑल आप सही बोल रहे हो, बट ना उसमें हमें ना ओवरऑल भगवान जो बोल रहा है वो करना चाहिए।
हम्म। हम्म। हम्म।
मैक्सिमम लोग कर रहे नहीं, जैसे भगवान नहीं चाहता कि हम चोरी करें या फिर गलत काम करें, तो आई थिंक वहाँ पे हमें उस चीज़ों को नीचे देखना चाहिए।
हम्म। हाँ। हम्म।
वो लोग एक बैलेंस होना भी बहुत ज़रूरी है मुझे लगता है। हम सही काम करें और लॉ ऑफ अट्रैक्शन पॉजिटिविटी की तरफ ज़्यादा जाता है, नेगेटिविटी की तरफ नहीं जाता है। मतलब अभी स्पिरिचुअलिटी की बात करूँ तो वही ईविल और गॉड और इविल का वो वाला कॉन्सेप्ट हो गया। तो इविल साइड से हमें कम होते होते इस साइड पे जाना है, क्योंकि कुछ चीज़ें हैं जो नहीं करना चाहिए थिंक सो और वो लॉ ऑफ अट्रैक्शन के लिए भी सही नहीं है। जैसे आप नेगेटिव सोचोगे I think वो नेगेटिव एक्शन में ही दिख के कुछ ना कुछ इविल हो जाएगा। बट हमारा कनेक्शन गॉड से होगा, जो सही डायरेक्शन पे है, जो सही चीज़ें हमें सिखा रहा है, पॉजिटिव सिखा रहा है, रिस्पेक्ट करना सिखा रहा है, लोगों की रिस्पेक्ट करो, ज़्यादा जज मत करो। हमें नहीं पता कौन क्यों किया, तो आप मत जज करो, जो ऑफिशियल्स है उनको जज करने दो। I think ये सेम ही हम बोल रहे हैं, बस थोड़ा सा ये मेरे लगता है ये एक है एक। अच्छा, पावर ऑफ सबकॉन्शियस की माइंड वापस से करते हैं वो, और इसमें ऐसी कोई चीज़ तुमको लगी है लॉ ऑफ अट्रैक्शन की जो स्पिरिचुअलिटी से रिलेटेड है, या फिर पावर ऑफ सबकॉन्शियस का और कोई लेसन जो आपको बहुत अच्छा लगता है?
इसमें ना एक जगह ना बात हुई है प्रेयर्स की।
प्रेयर्स की।
हाँ पावर ऑफ़ प्रेयर और the power of power of positive thinking में ही बात हुई है इसके बारे में।
हाँ।
तो ये दोनों में सिमिलर क्या है मैं आपको बताता हूँ कि जब भी हम प्रेयर करते हैं, इस prayer is nothing but is affirmation. तो आप देखना जो लोग जो दिल से प्रेयर करते हैं, एक तो होता है प्रेयर करना, भगवान के पास जाना और कंप्लेंट करना कि भगवान तुमने मेरे को ये नहीं दिया, ये नहीं दिया, इतने दुख क्यों दिए, मैं मुझे ये करना, वो करना, वो करना।
हाँ।
तो ये भी आर्ट है। आपको भी बहुत सारे लोगों को ना प्रेयर करना नहीं आता, मुझे ऐसा लगता है।
हाँ।
I am sure आता होगा, बट मैं लिटरली नहीं बोल रहा हूँ, बट जनरली बोल रहा हूँ मैं ब्रॉडर लेवल।
समझ रहा हाँ।
लोग ना कंप्लेनिंग मोड में जाते हैं और आप भगवान से जितनी भी जो भी कन्वर्सेशन कर रहे हो तो भगवान को ऐसा लगता है इतना इतने एक्साइटमेंट से बता रहा है तो उसको और चाहिए क्या, तो वो भगवान और दे देता है।
हाँ। हम्म। हम्म।
<laughs> तो अगर आप भगवान के पास सिर्फ कंप्लेंट लेकर जा रहे हो तो वो भगवान समझता है इसका नजरिया ही ऐसा है।
हम्म।
और लेकिन अगर आप भगवान को उन चीज़ों के लिए thank you बोलते हो जो आपके पास ऑलरेडी हैं, तो भगवान को लगता है इसको तो थोड़ा सा ही दिया है मैंने अभी, अगर इसको और दे दूँ तो पता नहीं क्या करेगा ये, तो वो और दे देता है। तो कहीं ना कहीं लोगों को ये समझना पड़ेगा, प्रेयर का मतलब ये नहीं होता कि आप कंप्लेन करें। प्रेयर का रियल मीनिंग है thanking, having a gratitude in place. ठीक है, आपके पास ग्रैटिट्यूड होना ज़रूरी है कि अगर आपके पास ग्रैटिट्यूड है मतलब आपके पास जो भी कुछ आप उसकी वैल्यू करते हो और उसकी पूरी रिस्पॉन्सिबिलिटी लेते हो। आप ज़िंदगी में आज कहाँ हो इसका कोई और जिम्मेदार नहीं है, चाहे आप अच्छी जगह हो चाहे ख़राब जगह हो। लेकिन मैं देखता हूँ अक्सर ये होता है, खुद की रिस्पॉन्सिबिलिटी, ये बेसिक रूल ही है शायद मुझे लगता है, जो लाइफ में बहुत अच्छा नहीं कर पाते वो किसी और को ब्लेम करते हैं, और जो लोग अच्छा कर लेते हैं वो बोलते हैं कि नहीं यार ये तो बस you know भगवान ने करा दिया, ये तो हम तो मतलब you know जिम्मेदारी
ये मैंने नोटिस किया हूँ, ज़्यादातर सक्सेसफुल लोग हैं ना, ऐसा ब्लेमिंग एटीट्यूड वाले नहीं होते।
नहीं होते।
ये एक मतलब हम इतनी बुक्स पढ़ते हैं, हम इतने लोगों से मिलते हैं ना, एक एक कॉमन पैटर्न दिखना चालू हो जाता है कि क्या होता है सक्सेस और अनसक्सेसफुल लोगों में।
हम्म
तो अनसक्सेसफुल लोग यूजुअली है ना, ग्रेटिट्यूड नहीं होता उनमें, वो किसी ना किसी चीज़ के लिए कंप्लेन करते रहते हैं हमेशा, कोई ना कोई रीज़न के जैसे उनको पसंद नहीं आ रहा है।
हाँ नहीं होता। हाँ हम्म
मतलब सही कॉलेज स्कूल में नहीं डाले घर वालों ने, सही कॉलेज नहीं कराई, पैसा नहीं दिया बिजनेस करने के लिए, घर वाले ख़राब है, ये ख़राब है, वो ख़राब है, जो कि होगा भी, बट उनका पर्सपेक्टिव उनको वही डायरेक्शन में लेके जा रहा है और फिर वही उनकी एनर्जी ख़राब कर रहा है,
हम्म। और आप देखोगे उनके हर चीज में ऐसे है।
कंप्लेंट होता है।
तुम तुम लेट क्यों आए?
अरे वो रिक्शे वाले ने लेट करा दिया यार।
हम्म।
अच्छा तुम्हारे मार्क्स कम क्यों आए?
हम्म।
अरे वो जो टीचर था कितनी बार नहीं आया वो?
जो पढ़ा हुआ आया ही नहीं। ये बोलते जो पढ़ा है क्या मार्क्स क्यों नहीं आए?
या जो पढ़ा मैंने वो आया ही नहीं। ये भी होता है।
जो पढ़ा है आया ही नहीं।
तो मतलब और ना मतलब ये ये लोग ना मैं आपको बताता हूँ ये लोग रेडी रहते हैं कि आप पूछ लो इनसे आप ये बता देंगे कि इनके फेलियर का कारण कोई और क्यों है और कैसे है।
हम्म। क्यों है? सो ट्रू
और ये बहुत बड़ा बड़ा प्रॉब्लम है।
और ये ये फंडामेंटल मतलब इसको साइंटिफिकली लो कोई भी एंगल से लो ऊपर वाले के एंगल से लो। बेसिकली आप रेडी नहीं हो वो सब चीज़ों के लिए। आप रेडी कब होगे? आपको करोड़पति कब मिला? करोड़पति बनने के लिए आपको वैसा इंसान बनना पड़ेगा। वो बोलते हैं ना making your first million is always the hardest but hardest वैसे वर्ड नहीं हार्ड सबसे। लेकिन उसके बाद सेकंड मिलियन इज़ इनेविटेबल क्यों? क्योंकि आप वो ऐसे इंसान बन जाते हो मिलियन डॉलर्स कमाते हुए।
करेक्ट
वो इंसान बनने के लिए आपको ये सब चाहिए हम्बलनेस चाहिए आपको सीखना पड़ेगा। बट अगर आप ऐसे कंप्लेनिंग मोड में हो तो कोई आपके साथ काम क्यों करेगा? बिजनेस करने के लिए तो आपको बात करना आना चाहिए।
बिल्कुल सही।
आपको लीडर बनना पड़ेगा आपको आइडियाज़ खुद से जनरेट करने पड़ेंगे आपको चीज़ें करनी पड़ेगी।
हम्म
बट जब तक आप कंप्लेन करते रहोगे आप ये सब कर ही नहीं पाओगे क्योंकि आप सबको ब्लेम करते रहो तो पैसे कैसे आएंगे?
हम्म हम्म।
मतलब देखोगे तो सब सब मिल रहा है। आप बिजनेस की बुक को भी उठाओ लॉ ऑफ अट्रैक्शन को उठाओ स्पिरिचुअलिटी को उठाओ सेम ही है बस उसका पर्सपेक्टिव अलग है।
मिल रहा है। सेम हम्म
ये अलग पर्सपेक्टिव है भगवान के अच्छा इंसान बनने के पर्सपेक्टिव ये बिजनेस के पर्सपेक्टिव से ये लॉ ऑफ अट्रैक्शन के पर्सपेक्टिव से लेकिन कॉमन थीम मुझे लगता है ये सेम ही है।
हम्म। सेम ही रहती है। बिल्कुल बिल्कुल।
हम्म।
सक्सेस का कहते हैं सक्सेस का बेसिक फॉर्मूला तो सेम ही रहेगा वो नहीं बदलेगा।
हम्म।
मतलब वो बेस वो कहते हैं कोर वैल्यू जो है वो सक्सेस की वो कभी नहीं बदलेगी।
और यहाँ पे एक और चीज़ मतलब वही हो रही है रिपीटिशन जो इस बुक में बात करी है। अभी तक आप सबसे सक्सेसफुल नहीं बने मतलब इनफ टाइम रिपीट नहीं करा आपने मुझे ऐसा लग रहा है <laughs> ये बातों को समझना।
करेक्ट बिल्कुल एग्री हम्म
क्योंकि एक बार अगर मैंने आपको इतनी बार आपके दिमाग में डाल दिया कि भाई तीन लीटर पानी पीना ही है पीना ही पीना है मुझे लगता है अगर मैं पीछे पड़ जाऊंगा आपके दस पीना चालू कर दोगे आप। इतनी बार अगर रिपीट कर दिया आपने खुद ने या बाकी सारे लोगों ने बट वो इनफ टाइम रिपीट नहीं हुआ।
हाँ हम्म हम्म हम्म
तो हमें तो पहली चीज़ ये भी करना चाहिए I think so कि ये इग्नोर कोई बोल रहा है पानी पीना चाहिए तो हाँ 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 मालूम है पीना चाहिए नहीं पी पा रहे वो मत करो अब हाँ एक्सेप्ट करो नहीं पी पा रहा हो पीना चाहिए एग्री करो एग्री करो I think है ना ये तुमको लगता है ज़रूरी है ऐसा?
हम्म पीने से हम्म हम्म। ये वो इसको बोलते हैं ना कि अवेयरनेस एंड एंड एक्सेप्टेंस बहुत ज़रूरी है।
हम्म।
Awareness of of being aware of what you are और what how the things works basically awareness सबसे ज़्यादा ज़रूरी है। आप जब किसी को बोल रहे हो या मैं किसी को बोल रहा हूँ तो अगर वो इंसान एक्सेप्ट कर रहा है तो वो अवेयर हो रहा है और ज़्यादा। और उसके बाद वो एक्सेप्ट कर रहा है। अवेयरनेस के साथ एक्सेप्टेंस आ रही है। क्योंकि मुझे लगता है जो एक बहुत ही पावरफुल जो चीज़ है ना वो है लॉ ऑफ़ अवेयरनेस ये बहुत पावरफुल है। मतलब you being aware of everything क्या होता है जैसे अपने एक पहले भी हम बात कर रहे थे उस बारे में बात हो रही थी कि क्या आप अवेयर हो कि यहाँ पर क्या क्या है? अगर आप अवेयर हो कि यहाँ क्या क्या चीज़ें हैं मतलब आप प्रेजेंट मोमेंट में हो। और बहुत इसको दूसरे सिचुएशन में देखा जाए तो लोग ना अवेयर है, उनको पता है कि लाइफ में क्या सही है और क्या गलत है, लेकिन वो एक्सेप्टेंस नहीं है फिर। तो जब आप इसका अवेयरनेस और एक्सेप्टेंस का कॉम्बिनेशन कर लेते हो तो ना मुझे लगता है आधी बैटल तो आप जीत चुके होते हो। उसके बाद बस थोड़ा सा काम बचा हुआ होता है कि आपको अब अब एक्शन लेना है टुवर्ड्स सक्सेस, तो आपके लिए ना वो जर्नी बहुत आसान हो जाती है फिर।
Right, make sense, completely sense.
हम्म हम्म।
बहुत पावरफुल चीज़ें हैं। Power of Subconscious Mind में और ऐसी कोई लेसन है जो लोग मिस कर देते हैं या नहीं समझ पाते, पकड़ नहीं पाते, कोई पर्सपेक्टिव?
इमोशंस को, इमोशंस, हाँ, मतलब अभी क्या है कि बहुत सारे लोग ना जो बहुत अच्छा करना चाह रहे हैं, Great, they are, they are very good.
इमोशंस। हम्म।
एक ना इसमें बहुत अच्छी बात बताई गई है कि जो इमोशंस हैं वो मैनिफेस्टेशन के लिए सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर वो जो भाव हैं, जो भी चीज़ आपको चाहिए उससे कनेक्टेड नहीं है, तो वो मैनिफेस्ट नहीं होगा।
हम्म, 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 ये मेरे को बहुत पावरफुल लगा था, ये मेरे को भी।
अगर फॉर एग्जाम्पल आप कह रहे हो कि मुझे ना, अ, यार मैं ना जा रहा हूँ यार, मेरे को ना पता नहीं मिलेगी नहीं मिलेगी, और आप बहुत डरे हुए हो, डर मतलब स्ट्रॉन्ग इमोशन है ना, तो फेलियर के चांसेस बहुत ज़्यादा है। बट अगर वहीं आप उस सक्सेस को इमोशनली महसूस कर पा रहे हो कि यार होगा तो क्या होगा यार, तो इसके लिए विजुअलाइजेशन बहुत अच्छी एक्टिविटी है कि जब भी आप विजुअलाइज करते हो, आँखें बंद की और आपने विजुअलाइजेशन करना शुरू किया और आपने महसूस किया कि अगर वो चीज़ मेरे पास अगर होती जो मुझे चाहिए तो मुझे कैसा महसूस होता, अगर आप उसको महसूस कर पाए तो वो मैनिफेस्ट होगा।
हाँ। हम्म, अच्छे से फीलिंग अच्छा होना चाहिए ना।
अगर आप उसको महसूस, हाँ, अच्छा, अच्छा नहीं चाहिए, अगर मैं, यही गड़बड़ होती है क्योंकि ना लोग क्या है, अब लोग हमारे Podcast देख रहे हैं, power of subconscious mind, law of attraction सुन रहे हैं, लोग बोल देंगे मेरे को दो करोड़ कमाना है, दो करोड़ महसूस कर पा रहे हो आप?
और मैक्सिमम लोग तो यही गड़बड़ होती है मुझे लगता है, है ना? नहीं कर पाएँगे वो।
नहीं कर पाएँगे वो। और वो, और वो ये वो इंसान लिखेगा जो शायद हो सकता है दस हज़ार कमा रहा हो, बीस हज़ार या लाख रुपए कमा रहा हो, गैप बहुत ज़्यादा है।
वो बहुत, हाँ, गैप बहुत है। वो अगर एक लाख करे और उसको फील अच्छा आ रहा है तो आई थिंक वो होने की प्रोबेबिलिटी ज़्यादा होगी और वो एक्शन भी ले पाएगा क्योंकि वो फील अच्छा आ रहा है, राइट?
हाँ हाँ, करेक्ट। फिर एक या एक लाख पे है वो दो लाख कमाना चाहे, हाँ ठीक है, साल में दस परसेंट का हाइक होता है, मैं चलो हंड्रेड परसेंट कर सकता हूँ, ये तो डुएबल है, ये बिलीव भी आएगा, हाँ, तो वो आसानी से उसको मैनिफेस्ट कर पाएगा, उसको महसूस भी कर पाएगा, उसके बारे में सोच भी पाएगा, उसकी वाइब्रेशन फ्रीक्वेंसी भी क्रिएट कर पाएगा।
हम्म, हम्म, वो बिलीव भी आएगा, अच्छा भी फील होगा।
तो इमोशंस एक ऐसी चीज़ है जो कि अक्सर लोग अपनी लाइफ में चीज़ों को अट्रैक्ट करने के लिए मिस कर जाते हैं। मिस मत करो, वक्त लो। इनफैक्ट क्लैरिटी जो होती है कि मुझे चाहिए क्या, आप लिस्ट बनाओ एक, आप एक लिस्ट बनाओ, दस चीज़ों की एक लिस्ट बना लो कि ये दस चीज़ें मुझे अपनी लाइफ में चाहिए। अब आप ना इसको वक्त दे के बनाना, ये ऐसे ही नहीं बनाना, सोच समझ के बनाना, इसको वक्त दे के बनाना। और आप जब उस विश को बनाओगे, आप ये देखना कि क्या आप उसे महसूस कर पा रहे हो उन, उन सभी चीज़ों को। फॉर एग्जाम्पल आपने लिखा मुझे घर चाहिए बड़ा, ठीक है, आँखें बंद करो, बैठो, कैसा घर चाहिए, देखो उसको, क्या आप उस घर को देख पा रहे हो? नहीं देख पा रहे हो, नहीं देख पा रहे हो, फिर एक काम करना पड़ेगा, आप पहला उसके बारे में जानकारी लो, बिलीफ को बढ़ाओ, जो हमने बात की थी। आप सैंपल फ्लैट देख कर आओ, चेक करो उसका प्राइस क्या है, कौन सी लोकेलिटी में देखना चाहते हो, तो आपके लिए ना फिर उसको विजुअलाइज करना आसान हो जाएगा।
हम्म हम्म। राइट राइट राइट
गाड़ी खरीदना चाहते हो, विजुअलाइज करो, आप गाड़ी चला रहे हो, बहुत अच्छी बात है अगर कर पा रहे हो और महसूस कर पा रहे हो। नई नई गाड़ी है, पन्नी चढ़ी हुई है सीटों पर, आप उसे चला रहे हो, बड़ा अच्छा है, फैमिली साथ में बैठी है। अगर नहीं कर पा रहे हो, टेस्ट ड्राइव लेकर आओ, महसूस करो उसको। जब जितना आप महसूस करने में जाओगे, जितना आप महसूस करोगे, आप उसको रियलिटी के करीब ले आओगे। ऐसे ही सारी चीजें, जो दस चीजें आपने लिस्ट बनाई है, इन दस चीजों को अगर आप महसूस कर पा रहे हो तो आपके लिए मैं गारंटी के साथ कह सकता हूं उसको मैनिफेस्ट करना मुश्किल नहीं होगा।
हम्म।
हाँ, बहुत सारा एक्शन लेना पड़ेगा, बहुत सारी मेहनत करनी पड़ेगी, लेकिन वो होगा, वो तो होगा, मतलब वो तो मैंडेटरी स्टेप है।
हम्म। ज़रूरी है वो। हम्म।
लेकिन मुझे लगता है वो इमोशंस के बाद अपने आप आने लगेगा, आ जाएगा वो।
समझ रहा हूँ समझ रहा हूँ।
लेकिन पहले अगर आपने उसको भाव को महसूस कर लिया तो फिर मुझे लगता है कि आपकी जर्नी आसान हो जाएगी बहुत।
हम्म। राइट नहीं ये I think ये इमोशंस वाला पॉइंट तो इमोशंस के ऊपर भी हमने कितनी किताबें हैं इमोशनल इंटेलिजेंस ये सारी चीज़ें।
हम्म।
अगेन ये सब बातें सिर्फ ऐसा लॉ ऑफ अट्रैक्शन के लिए नहीं लग रही है मुझे ये ओवरऑल लाइफ के लिए है।
हाँ। हाँ। हाँ।
आप रिलेशनशिप देख लो आप बिजनेस देख लो अगर आप अपने इमोशंस ही कंट्रोल नहीं कर पाते हो आप नेगेटिविटी की तरफ ही बार बार जा रहे हो तो कैसे होएगा बिजनेस अगर आपको थोड़ा <laughs> और यही होता है मैक्सिमम लोग क्यों बिजनेस नहीं कर पाते?
हाँ, बिल्कुल। हम्म।
क्योंकि वो जिगर ही नहीं रहता लोगों में कि यार एक लाख का लॉस देख ले गिर गया तो तो भी चल ठीक है फिर से बिजनेस करना।
हम्म हम्म। हम्म
नहीं आता है मैक्सिमम लोग की फटी पड़ी रहती है।
करेक्ट.
लोग मैक्सिमम लोगों को सेफ्टी चाहिए नहीं भाई इतना आ रहा है इतना रेगुलरली आता रहे। तो वो गुर्दा वो इमोशन रहता ही नहीं कि चल नहीं भी आएगा तो कोई बात नहीं। बिजनेसमैन इसलिए आगे बढ़ पाते क्योंकि उनके वो गुर्दा रहता है भाई कि चल करोड़ों लगाने वाला हूँ डूब गया तो ठीक है देखा जाएगा। मतलब रिस्क टेंशन वालों को भी रहता है बट उनके अंदर फिर भी वो जिगर रहता है कि स्टेप ले सके। और वो स्टेप ही फिर उन लोगों को नाइन्टी परसेंट लोगों से आगे लेके चले जाता है मेरे हिसाब से। अब रिलेशनशिप की बात करो इमोशंस ही बहुत इंपॉर्टेंट है। हम अपने इमोशंस कंट्रोल नहीं कर पाते झगड़े करते रहते हैं। वहीं पर हम अपने इमोशंस को संभाल लें। ये रिलेशनशिप भी अच्छे रहेंगे राइट हम्म तो ऐसा आपने यही बुक को पावर ऑफ Subconscious Mind को ऐसा अपनी लाइफ में अलग अलग एस्पेक्ट में ऐसा अप्लाई करके कभी देखा है क्या क्या कुछ हुआ ऐसा?
Exactly exactly correct correct correct. ये इस मैं कहीं ना कहीं मैं तो मुझे ऐसा लगता है कि मैं तो शायद इस किताब के बारे में मैं हर रोज़ बात करता हूँ या तो अपने साथ या किसी और के साथ,
हाँ मैं तो लास्ट टाइम भी पॉडकास्ट किया था हमने वर्ड्स रेपिटेशन ये सब की बातें की थी हाँ।
है ना। तो कहीं ना कहीं जब भी मेरे को लगता है कि मैं कहीं पर भी अटक रहा हूँ तो मैं बार बार ये चेक करता हूँ कि ये मेरा बिलीफ तो नहीं बन गया है, क्या मेरा सबकॉन्शियस बिलीफ तो नहीं बन गया ये।
हम्म।
और मैं बार फिर उसको आ जाता हूँ, मैं फिर उसको करेक्शन करने पर आ जाता हूँ।
जैसे कोई बिलीफ बताओ जो बन गया था फिर तुमने तोड़ा उसको कैसे तोड़ा?
और एक तो जैसे मैंने बताया कि पैसों को लेकर तो था मेरा, ठीक है। एक और मेरा बिलीफ था बहुत स्ट्रांग अबाउट uh, कि मुझे ऐसा लगता था एक वक्त पर कि यार आप आपके लिए ना करियर शिफ्ट करना can never be a easy job. मतलब शिफ्ट करना हाँ मतलब बड़ा बहुत ज़्यादा मुश्किल बहुत बड़ा रिस्क होता है उसमें।
शिफ्ट नहीं कर सकता। मुश्किल है। हाँ।
तो ये मेरा भी एक, एक वक्त पर बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग वो था कि यार ये बड़ा मुश्किल होता है।
बिलीव था। हम्म।
अगर कोई भी मुझे पूछता भी था तो मैं बोलता था कि नहीं यार अपने करंट फ़ील्ड में इतने साल दिए हैं क्यों ख़राब करने हैं उसको? लेकिन जैसे धीरे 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 मैंने मेरी जर्नी जो स्टार्ट हुई मेरी तो जर्नी मैं आईटी बैकग्राउंड से हूँ। एंड then उसके बाद जैसे ग्रेजुअली मैं कॉर्पोरेट ट्रेनिंग्स में मूव हुआ देन मैं यूट्यूब पर आ गया।
हम्म।
यूट्यूब से करते करते formal law of attraction coaching में हम चले गए।
हम्म।
तो कहीं ना कहीं ये ये जो एक वक्त था जब मैं when I was into IT तो मेरे लिए सोचना भी क्लोज टू इम्पॉसिबल था। सोच सिर्फ़ ये थी कि लाइफ में कुछ बड़ा करना है बट इसको लेकर मेरे थॉट में था कि यार ये कैसे होता होगा, कहाँ करते होंगे? And that too when you know अब आप सोचिए कि I got into YouTube at the age of thirty five अब you know इतने साल का करियर तेरह चौदह साल का करियर ऑलरेडी हो चुका था उस वक्त, ठीक है? और उसके बाद जाके पिछले छः साल से I am into this now you know content creation में हम लोग।
hmm content तो वो पूरा शिफ्ट डायरेक्ट था या ग्रेजुअली शिफ्ट किया?
ग्रेजुअल शिफ्ट था वो।
हम्म।
It was a gradual shift ऐसा नहीं था कि ओवरनाइट नहीं था बट वो मैंने वो थॉट दिया, फिर parallel source of income generate की, उतना पैसा वहाँ से आने लगा। Then I decided to quit my job जो मेरी लास्ट IT head की जॉब थी। क्योंकि ये भी ऑब्वियसली you know हमें फैमिली का भी ध्यान रखना है, बहुत सारी चीज़ें ध्यान रखनी है बट हाँ लेकिन कहीं ना कहीं ना वो थॉट होते हैं कि आप आप ना अपने आप को रोके रखते हो कि यार ये पॉसिबल कैसे है?
रिस्पॉन्सिबिलिटीज भी हाँ।
लेकिन वो जैसा हम बार बार बात कर रहे हैं कि एक बार जो माइंड में आ जाता है ना कि नहीं पॉसिबल है तो पॉसिबल हो जाता है वो फिर।
सही बात है। सही बात है।
हाँ।
आई थिंक ये ये जो बात बोल रहा वो माइंडसेट बुक में जो कैरल ड्वेक भी बोलते हैं ना एक एक होता है कैसा दो माइंडसेट होता है ना fix mindset and growth mindset तो फिक्स माइंडसेट वालों को लगता है सब चीज़ फिक्स्ड है।
fixed mindset growth mindset हाँ। फिक्स्ड है।
मतलब ये है तो यही होगा।
हाँ हाँ।
ग्रोथ माइंडसेट वाला नहीं। जैसे आपने पहले भी एग्जांपल दिया था जो बहुत सही है। आपका पहले फाइनेंशियल बिलीफ था कि नहीं मुझे नहीं पता है मुझे नहीं आता है वो भी कहीं ना कहीं फिक्स माइंडसेट था ना कि नहीं आता है।
हम्म। हाँ हाँ।
बट फिर तुमने ग्रोथ माइंडसेट लाया कि नहीं एक घंटा दूँगा आ जाएगा।
हम्म। हम्म करेक्ट।
और एक घंटा देना स्टार्ट किया तो तुम ग्रो करोगे। मैक्सिमम लोग मुझे लगता है वही आगे नहीं बढ़ पाते, वो लोग फिक्स कर लेते कि ये ऐसा ही है, ये ऐसा ही, मैं ऐसा ही हूँ, दुनिया ऐसे ही है, ऐसा ही, वो जो ऐसा ही है कर लेते हैं मुझे लगता है वो बहुत ख़राब है सब चीज़ किसी भी चीज़ के लिए।
हाँ हाँ हाँ। बहुत ख़राब है बहुत हाँ करेक्ट करेक्ट।
बट जब भी आप नहीं ऐसा तो है बट बेटर हो सकता है और अच्छा कर सकते हैं, हम बेस्ट कर सकते हैं, इतना अगर कॉन्फिडेंस आके बात खत्म है, आप कर लोगे।
बेटर हो सकता है। हम्म हम्म। हाँ एग्री।
तो ये शिफ्ट शिफ्ट आना बहुत ज़रूरी है।
हम्म।
इस शिफ्ट के लिए कुछ प्रैक्टिकल स्टेप्स है जो लोग कर सकते हैं, क्योंकि ये करना मुश्किल है मुझे लगता है, अगेन सिंपल है बट
अब देखिए सब सबकॉन्शियस बिलीफ के लिए तो मैं तो दो तीन एक्टिविटी ज़रूर करनी चाहिए। अफर्मेशन राइटिंग बहुत करो खूब करनी चाहिए।
हम्म। कोई बुक में ऐसा इसके बारे में बताया एफर्मेशन के बारे में?
अफर्मेशन राइटिंग सीक्रेट में बताया गया है, इसमें बताया अफर्मेशन करनी ज़रूरी है, इसमें भी बताया गया अफर्मेशन विजुअलाइजेशन।
इसमें नहीं है। हाँ। बट कोई ऐसा प्रैक्टिकल तरीका?
प्रैक्टिकल तरीका इसका सिर्फ़ यही है कि आप ना एक तो ना I am affirmation form कर लो आप।
हम्म।
I am affirmation मेरे को लगता है कि सबको फॉर्म करनी चाहिए और I am affirmation का जो बेस्ट पार्ट मुझे ये लगता है कि कहीं ना कहीं जब आप I am affirmation form करते हो ये बहुत स्ट्रॉन्ग सिग्नल देता है। फॉर एग्जाम्पल अगर आपके कोई भी नेगेटिव बिलीफ्स हैं, मान लेते हैं आप ये सोचते हैं कि I am I am not good enough I am not handsome या मैं सुंदर नहीं दिखता हूँ, या कुछ भी आपके I am not rich और या मैं कभी कभी बहुत अच्छा नहीं कर सकता। इनके ना अपोजिट एक स्टेटमेंट बना लो। I am rich I am healthy I am beautiful I am handsome जो भी बनाना चाहते हो। इनके जो भी पुराने जो गलत बिलीफ्स है उनके अपोजिट बना लो। उसको लगा दो शीशे पर। ठीक है? और हर रोज जब आप सुबह उठो सबसे पहले जाकर उन 10 12 15 स्टेटमेंट्स को पढ़ो और पूरा दिन स्पेंड करो। जब जब आप उस शीशे के सामने जाओ एक मिनट लगेगा उसको पढ़ने में not even a minute उसको पढ़ते रहो। क्या होगा ना धीरे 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 आप इत, इतने ज़्यादा रिप्रोग्राम हो जाएँगे ना उन उन सभी थॉट्स के साथ कि पुराने बिलीफ हट ही जाएँगे परमानेंट आपके। परमानेंट निकलने शुरू हो जाएँगे और आपकी उन सब की जगह ये ले लेंगे जो ये स्ट्रॉन्ग जो जो ये जो नए बिलीफ है वो ले लेंगे। अब पुराने वाले जो बहुत स्ट्रांग है it will probably हो सकता है उनको थोड़ा वक्त लगेगा ज़्यादा। लेकिन जब ये धीरे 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 आप वही रिपीटिशन से जब आप इसको करने लगोगे आ, वो धीरे धीरे दब जाएगा और आपको एक वक्त पर ऐसा लगेगा कि आसपास के लोग भी आपको यही बोल रहे हैं यार तो दिख सही दिख रहा है यार आज।
लेयर्स आते जाएँगे उसके ऊपर I think वो दब जाएगा अंदर।
आपको आप रिलेट करो यार अच्छा ये तो मैं अफर्मेशन भी कर रहा हूँ। आपको दो लोगों को लगा यार तेरी तो मेमोरी बहुत अच्छी काम कर रही तो आपको अच्छा मैं तो कर रहा हूँ I am intelligent तो जब आप ये ये एक्सरसाइज करते हैं जब आप अफर्मेशन का ये वाला I am affirmation का पार्ट करते हैं तो मुझे ऐसा लगता है कि आप ना सबकॉन्शियस को बहुत स्ट्रांगली आप रीप्रोग्राम कर रहे होते हो। और जो कि ये बहुत ही बहुत ही वैलिड है। और दूसरी चीज़ तो विजुअलाइजेशन आपको डेफिनेटली करना ही चाहिए। विजुअलाइजेशन का जो बेस्ट टाइम है सुबह करो और शाम को करो पाँच पाँच मिनट करो।
हम्म।
Do it for five minutes in morning
sir ऐसा कुछ प्रैक्टिकली आपने भी किया था जिससे आपको रिजल्ट्स में मस्त मिला ऐसा कुछ?
हाँ मैंने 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 विजुअलाइजेशन पर बहुत काम किया है।
हम्म।
मैंने अफर्मेशन एंड विजुअलाइजेशन दोनों पर बहुत काम किया है।
ओके तो कैसा क्या करते थे तुम?
सबसे ज़्यादा। मतलब मैं अफर्मेशन में मैं एक टेक्निक करता था जिसका नाम है ten x three ten x three इसमें क्या होता है ये मेरी खुद की टेक्निक है।
ten x three क्या है वो? हम्म।
इसमें क्या होता है मैं तीन अलग अलग एरिया में अफर्मेशन फॉर्म की मैंने।
हम्म।
ठीक है जैसे पहली हेल्थ के एरिया में जॉब के एरिया में या एक रिलेशनशिप के। तीन अलग अलग एरिया में हम इसमें अफर्मेशन फॉर्म कर सकते हैं। वरना कहता है बाकी जो उसमें इसमें आपको एक टेक्निक एक चीज़ को फॉलो करना होता है मल्टीपल चीज़ें नहीं लिख सकते इसमें तीन लिख सकते हो आप। और इन तीनों अफर्मेशन को मेरे को सुबह लिखना होता है दस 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 बार।
अच्छा।
और ये मैं कम से कम आपको सिक्सटी डेज़ तक करता कोई भी अफर्मेशन और जिसमें से तीन में से जब एक पूरी हो जाती तो मैं उसमें नई अफर्मेशन डाल देता या वो बाकी की जो दो बची थी वो करने लगता।
अच्छा। ओके दस दस बार।
ये मैंने दस दस बार यानी कि थर्टी टाइम्स दिन और दिन में एक बार ही करना है इसको।
एक बार हो गया हाँ।
तो ये मुझे ऐसा लगा कि ये उस केस में बहुत अच्छा है जब हमारी ना मल्टीपल डिजायर्स हैं मल्टीपल वांट्स हैं हमारी तो वहाँ बहुत काम किया। तो अफर्मेशन की मेरे को लगता है बेस्ट टेक्निक है अदरवाइज़ आप थ्री सिक्स नाइन है फाइव फिफ्टी फाइव टेक्निक है आप कोई भी टेक्निक आप कर लो सारी टेक्निक देखो टेक्निक सब अच्छी है और आप कोई टेक्निक नहीं भी फॉलो कर रहे हो और फिर भी कर रहे हो तो भी सही है, क्योंकि आपका ऑब्जेक्टिव होना चाहिए रिपीटिशन। ये जो टेक्निक है 555, 369 या टेन एक्स थ्री, ये आपको ना एक एक पर्पस दे देते हैं कि आपको इतनी बार लिखना ही लिखना है, ये आपको डिसिप्लिन में डालता है सर।
राइट, वो रेपिटेशन होता है कि नहीं, वही कोर कोर उसका पीछे का रेपिटेशन है, क्योंकि जब तक ये टेक्निक नहीं तो फिर वो लोग वो एम्बिगुअस रहेगा, कुछ नहीं करेंगे, छोड़ देंगे, तो वो रेपिटेशन टेक्निक बनाना है, एम्बिगुइटी रहती है।
हाँ, रिपीटिशन ही है, कुछ नहीं करेगा। हाँ, कब तक करना है, कैसे करना है, वो ना वो हाँ एम्बिग्यूटी रहेगी, क्लैरिटी नहीं रहेगी उनको।
हम्म, राइट राइट राइट।
और दूसरा चीज़ जैसे मैंने बताया विजुअलाइजेशन करो।
हम्म
विजुअलाइजेशन में मेरे को I am good at this, मेरे को लगता है मैं अच्छा भी हूँ विजुअलाइजेशन में।
हम्म
और मैं ना सब पूरी कहानी विजुअलाइज करता हूँ, पूरी कहानी, हाँ पूरी की पूरी।
अच्छा स्टोरी, अच्छा ये अच्छा।
मतलब फॉर एग्जाम्पल मुझे अगर घर लेना है तो अगर घर लेना है तो मैं क्या करूँगा, घर लेना है मुझे, पहले मैं उसका रिसर्च कर रहा हूँ कि मेरे को कहाँ पर घर लेना है।
हम्म
उसके बाद मैं उस सोसाइटी में किसी से कांटेक्ट कर रहा हूँ जो मुझे घर दिखाएगा। फिर मैं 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 घर देखने जा रहा हूँ और घर देखने के बाद मुझे इतना सुंदर लग रहा है, सब कुछ बहुत अच्छा है, किचन यहाँ पर है, ये इधर है, ये उधर, गाड़ी की पार्किंग यहाँ पर है, मैं सब कुछ देख रहा हूँ, महसूस कर रहा हूँ। बाहर आता हूँ, मैं उससे पूछता हूँ ये कितने का है, उसने बोला ये एक्स प्राइस का है। एक्स प्राइस पर बताने के बाद मैं उससे बोलता हूँ मैं आपको एक दो दिन चार दिन में बताता हूँ। चार या पाँच दिन बाद मैं उसे वापस से कॉल करता हूँ और उसको बोलता हूँ कि ठीक है यार, पेमेंट करने के लिए हम तैयार हैं, बताओ कैसे पेमेंट करना है। उसके बाद मैं जब वो पेमेंट कर देता है, वो मुझे चाबी देता है। चाबी देने के बाद मैं गृह प्रवेश कर रहा हूँ, घर में आ रहे हैं, पूजा हो रही है, सब कुछ खुश है, फैमिली वाले बहुत ज़्यादा खुश हैं, ये सारी चीज़ें हो रही हैं। और एक हम बहुत हर हर किसी के चेहरे पर मुस्कान है, मंदिर है, खाना बन रहा है, फैमिली है। अब ये एक कंप्लीट पिक्चर है।
हम्म
मैं हर चीज़ को ऐसे विजुलाइज करता हूँ डिटेलिंग के साथ, क्योंकि जितना डिटेल में आप जाओगे उतना ज़्यादा इमोशंस महसूस कर पाओगे।
ओके, डिटेलिंग के साथ। हम्म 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 आई थिंक इसमें लेकिन ये डिटेलिंग वाली चीज़ें इसमें मैंने मतलब मैंने भी लॉ ऑफ अट्रैक्शन पे कई बार लोगों से किया है, तो ये मेरे को कॉन्ट्रडिक्शन हमेशा दिखता है, मतलब कुछ आधा एक इसमें दो तबके बने हुए हैं, मुझे ऐसा लगता है।
हाँ।
एक बोलता है आप डिटेलिंग करो, एक बोलता है नहीं करो, तो आपका क्या इसमें ख्याल है?
हम्म हम्म। मेरे को तो लगता है, देखो एक्चुअली क्या है ना, फॉर एग्जाम्पल आप ये सोचो कि आपने ना एक गाड़ी खरीदी, आपको लेनी थी वो गाड़ी, फॉर एग्जाम्पल कोई मान लो डिफेंडर, ठीक है, सतीश भाई ने ली, हाँ।
हम्म हम्म डिफेंडर लो, हाँ, अच्छी बात है। अब सतीश भाई, सतीश भाई शाउट आउट, आने वाले हम लोग भी।
ठीक है, सतीश भाई ने वो ली, डिफेंडर ली।
हाँ।
आपका थॉट है कि मेरे को डिफेंडर लेनी है।
हम्म
अब आप डिफेंडर लेकर, डिफेंडर लिया आपने, आप शोरूम गए अकेले, डिफेंडर गए लेने गए, चाबी ली, फोटो वोटो खिंचवाए, खुश। अब जब आप उस गाड़ी को घर लेकर आए हो, आपके माइंड में क्या चल रहा है?
खुशी।
खुशी। और क्या सोच रहे होगे आप इसके बाद? What next step?
Hmm
Next step होगा, अब घर लेके जाऊंगा, देखना कितने खुश होंगे,
हम्म
कौन खड़ा होगा, चाबी किसको दूंगा मैं, you know वहाँ कौन कौन होना चाहिए।
हम्म
क्योंकि ना जब आप सपनों के बारे में सोचते हो ना, आप सपनों के बारे में, मटेरियलिस्टिक चीज़ों के बारे में एक लिमिटेड हैप्पीनेस ही आती है। लेकिन जब आप उसको एक किसी इंसान से कनेक्ट कर देते हो, तो हैप्पीनेस आती है और ये तब आती है जब आप डिटेलिंग करते हो। आप ये सोचो आप एक घर में रह रहे हो, बड़े घर में, फीलिंग नहीं देगा।
हम्म।
आप ये सोचते हो मैं उस बड़े घर में अपनी पूरे परिवार के साथ रह रहा हूँ, पूरी फैमिली सब बहुत खुश हैं, एक फ्लोर पे मेरा ऑफिस भी है यार, और इतने खुश हैं, बच्चे हैं, फैमिली, पेरेंट्स भी आ रहे हैं, इतना मस्ती कर रहे हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
ये आपको कहानी देता है।
हम्म।
और कहानी, जैसे आप हम बात बार बार करते हैं, कहानियाँ हमें कनेक्ट करती हैं।
राइट। आई थिंक इसका कोर भी ना आई थिंक फीलिंग्स ही है, दोनों डिटेलिंग और नॉन डिटेलिंग का भी, क्योंकि मुझे लगता है जो लोग नॉन डिटेलिंग पे फोकस करते हैं वो भी फीलिंग्स के पीछे ही जाते हैं, क्योंकि कई बार जब फीलिंग्स नहीं आ पाती है, जैसे हमने भी पहले डिस्कस किया इस बारे में कि यार आप सोच रहे हो एक करोड़ का, लेकिन एक करोड़ के लिए फील नहीं आ रहा आपको, तो आप डिटेल मतलब एक करोड़ इतना डाल दोगे तो भी फील नहीं आ रहा तो फिर नहीं हो पाएगा ना।
हम्म। करेक्ट। हम्म। हम्म। नहीं पाएगा।
हमें मतलब ऐसा करना चाहिए जिसमें फील आए, जो आप थिंक वो एक्सरसाइज वाली चीज़ भी आपने सही बोली थी, वो करके उसको ट्राई करो और फिर करो, है ना।
फील है। हम्म। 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 और जैसे आपने बोला ना यहाँ पर एक करोड़ की फीलिंग कई बार नहीं आ रही है आपको ना, ठीक है, आप, आप और आपको पता है कि चलो ठीक है मेरे को करना ही है, एक करोड़ का करोगे क्या वो समझो, फीलिंग आएगी।
हम्म। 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 ओके।
एक करोड़ का क्या करने वाले हो या जो भी कुछ आप चाह रहे हो उसका होने वाला क्या है, क्योंकि पैसे के पीछे पीछे तो इंसान भागता भागता थक जाएगा, लेकिन पैसे आते करता क्या है वो उस पैसे का, वो उसको फीलिंग देगा, फिर वो उसको इमोशन देगा कि यार मैं अपने लिए आईफोन खरीदूंगा, एक, एक सब फैमिली के लिए घर खरीद लूंगा, वाइफ के लिए ये खरीद लूंगा, बच्चों के लिए ये खरीदूंगा, पेरेंट्स के लिए ये खरीदूंगा। अब ये फीलिंग वो देगा, ये एनर्जी देगा, ये इमोशन देगा। तो जब आप इस इतना डिटेलिंग में जाते हो तो मुझे लगता है महसूस करना आसान है। मैंने देखा है बहुत लोगों को जो ये बात करते हैं कि नहीं नहीं कोई ज़रूरत नहीं है, ऊपरी ऊपरी बात करो, गलत नहीं बोल रहे हो, सही बोल रहे होंगे I am sure, उनके एक्सपीरियंस में उन्होंने ट्राई किया होगा या लोगों को सिखाया होगा, सीख सही किया होगा। लेकिन मुझे लगता है अगर आपको उस डिवाइन पावर से, सुप्रीम पावर से कनेक्ट करना है तो आपको थोड़ा इमोशन, इमोशंस में जाना पड़ता है, डिटेल में जाना पड़ेगा, तो रास्ता आसान हो जाएगा आपके लिए।
हम्म। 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 इसका दोनों का बैलेंस हो सकता है मुझे लगता है, दोनों चीज़ का एक बैलेंस होना चाहिए। आपको बहुत ज़्यादा ऐसा पकड़ के भी नहीं रखना चाहिए चीज़ों को, क्योंकि ऊपर वाले पे भरोसा करना कि उसका एक रास्ता होगा। आपने कुछ प्लान किया है बट वो कई बार अपने हिसाब से नहीं हो पाता है, but maybe something better is awaiting for you, क्योंकि गॉड का प्लान होगा, right?
Absolutely agree agree correct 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 correct.
hmm, हम्म।
मतलब ये तो बिल्कुल नहीं करना चाहिए।
क्या? हम्म।
मतलब फॉर एग्जाम्पल जैसे आपने बोला कि मान लो मैं किसी एक पर्टिकुलर, वो नहीं करना चाहिए, एब्सोल्युटली not.
जैसे कुछ लोग पकड़ लेते हैं ना, जैसे कि ये, ये, ये यही चाहिए मेरे को।
ये तो वही तो let go नहीं कर रहे ना आप।
हम्म, हम्म, हम्म।
फॉर एग्जाम्पल आपने, आपने कुछ मांगा, ठीक है, मुझे एक पर्टिकुलर इंसान से, उसी इंसान से शादी करनी है, अब भगवान ने नहीं दिया, तो मैं हमेशा लोगों को बोलता हूँ कि आपने कितना भी मैनिफेस्टेशन किया हो, सब कुछ किया हो, ध्यान रखना भगवान भी बैठा है, वो, वो सबसे बड़ा जज है, और उनको कई बार हमसे ज़्यादा पता है, हमसे बेहतर जानते हैं वो हमारे लिए सही क्या है।
हम्म। राइट।
तो कई बार जब आप जो कुछ मांग रहे हो आपको नहीं मिल रहा है, तो आप टेंशन मत लो। तो अमिताभ बच्चन जी का डायलॉग है ना कि भैया जो मिला तो अच्छा अगर मिला है तो अच्छा है, अगर नहीं मिला है तो और भी अच्छा है। तो कुछ इस तरह से ही है। तो I think ये, लेकिन ये मेरे को लगता है ये एटीट्यूड में आ जाना चाहिए आपके। जब आप बहुत ज़्यादा पॉजिटिव चीज़ें करते हो और सबकॉन्शियस माइंड रिप्रोग्राम करने की बात कर रहे हो, लॉ ऑफ अट्रैक्शन, मैनिफेस्टेशन, आप ना सब हर चीज़ को ना उस नज़रिए से देखने लगते हो, एक्सेप्ट भी करने लगते हो कि यार ये चलो ये हो रहा है, चलो ठीक है यार, भगवान ने कुछ अच्छा सोचा होगा यार, फिर ठीक है होने दो यार, बढ़िया रहेगा फिर ये। हम्म।
तो अमित भाई, हमने अभी बहुत सारी बातें करी, काफ़ी सारी अफर्मेशन की बातें हुई, विजुअलाइजेशन हुआ, इमोशंस की बातें हुई, लॉ ऑफ अट्रैक्शन की बातें हुई, स्पिरिचुअलिटी, मतलब ओवरऑल ओवरऑल बहुत सारी बातें हो गई। कोई एक चीज़ मतलब जो आपने इस बुक से लेके गया और आप चाहोगे ऑडियंस भी एक बात तो लेके जाए और वो अप्लाई करे ही करे।
देखो मेरा मेरा सबसे ज़्यादा स्ट्रॉन्ग ये मानना है कि आप लाइफ में कोई भी इंसान कुछ भी अचीव कर सकता है, ठीक है। आप अपने आप को वो फीड करना शुरू कर दो। मैंने ऐसे ऐसे लोगों के साथ काम किया है या ऐसे ऐसे लोगों के साथ, लोगों ने शेयरिंग की मेरे साथ, जहाँ पर लोगों ने ये बताया कि फ्रॉम नो वेयर वो एक आज एक ऐसी स्टेज पर है कि उन्होंने कई सौ करोड़ के मालिक हैं वो, ठीक है। एक बिजनेसमैन जो कि जो कि अपने सबकॉन्शियस बिलीफ के नीचे दब गया था, नेगेटिव बिलीफ्स आ गए, कोरोना आ गया, ये सब थॉट से दब गया था, वो 200 करोड़ बना लिए उसने करीबन दो ढाई सालों में, ठीक है। एक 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 कपल जो बेबी कंसीव नहीं कर पा रहे थे और उनको ये लग रहा था कि अब हमारी उम्र हो चुकी है, थर्टी फाइव प्लस है, कंसीविंग में बहुत इश्यूज आएंगे, ये बिलीफ फैमिली ने जो दे दिए थे, इतना लेट कर रहे हो, इतना लेट कर रहे हो, इतना लेट कर रहे हो, उन्होंने अब successfully at the age of forty conceive किया उन्होंने, एंड बहुत, and it was very smooth. और मतलब एक एक बच्चा जो ये बार बार अपने सबकॉन्शियस में डाल चुका था कि मेरे को आईआईटी क्रैक करना है, आईआईटी क्रैक करना है, आराम से क्रैक हो जाएगा तीन या चार या दो बार में तो मैं कर ही लूंगा, उसको धीरे धीरे काम करके ये समझाया कि ये कहाँ से सीखा, सुना था। तो मैंने कहा ये क्यों नहीं सुना कि पहली बारी में भी लोग करते हैं। उसने अपना सबकॉन्शियस बिलीफ चेंज करना शुरू किया कि पहली बार में भी तो हो सकता है। उसका फर्स्ट टाइम में आईआईटी दिल्ली क्रैक किया उसने। तो ये कहीं ना कहीं ना ये सिर्फ वही कर, लोग कर पा रहे हैं जो अपनी सेल्फ टॉक को, जो अपने आप को बताने, उन्होंने उसमें अमेंडमेंट की, उसमें चेंजेस करना शुरू किए, और वहां चेंजेस से आप कुछ भी कर सकते हो। तो अगर आपके अंदर कोई भी लिमिटिंग बिलीफ है या कोई ऐसा लिमिटिंग बिलीफ नहीं, कोई भी ऐसा बिलीफ जो आपको रोकता है या आगे बढ़ने से रोक रहा है, मैं आपको बता रहा हूं कि आप उसको कॉन्शियसली बाय प्रैक्टिस से जो रिपीटिशन आप बार बार रिपीट करो जो आपको चाहिए, उस बारे में सोचना छोड़ो जो नहीं चाहिए, तो आप लाइफ में कुछ भी अचीव कर सकते हो।
That's a very powerful message. I think believe ही सारी चीज़ की स्टार्टिंग पॉइंट होता है। और आप यंगस्टर्स, जैसे हमने स्टार्टिंग में कहा था कि यंगस्टर्स आप लोग आप लोगों के लिए बुक बहुत अच्छी है और आपका बिलीव बना देगा, कॉन्फिडेंस बना देगा। जो भाई ने भी बताया कि आप सब कुछ चीज़ कर सकते हो, तो ये बुक जाके ज़रूर पढ़ो। मैं तो हमेशा रिकमेंड करता हूँ। देखो पॉडकास्ट हमने आपको मोटिवेट कर दिया है, बट ये मोटिवेशन मेरे हिसाब से अभी भी अधूरा है थोड़ा। अगर अधूरा इन द सेंस अधूरा भी नहीं एकदम, लेकिन और इसको सोने पे सुहागा करना चाहते हो तो बुक पढ़ लो, ऑडियो बुक सुन लो, और डेप्थ में जाओ, उसको और टाइम दो तो वो और बैठ जाएगा आपके दिमाग में, राइट।
करेक्ट।
तो जाके बुक पढ़ लो, उसकी लिंक भी मैं डाल दूंगा डिस्क्रिप्शन में, और अमित भाई की मैं सारे लिंक डाल दूंगा डिस्क्रिप्शन में। ReadersBooksClub भाई का चैनल है जो काफ़ी अच्छा है, बहुत ही is doing really great. कई सारी अमेजिंग बुक समरीज आपको वहाँ पे मिलते रहेगी। तो समरीज, हमारी समरीज से हमारा मकसद ये रहता है कि हम बुक को इंट्रोड्यूस कर दें कि ये बुक क्या है, मोटा मोटा आपको हिसाब किताब दे दें कि कैसा है, और फिर हम चाहते हैं कि आप लोग रीडर्स बनो।
हाँ।
आप रीडर्स बनोगे तभी एक्चुअल मतलब उसमें ही डेप्थ है, रीडर बनने में डेप्थ है, वो रीडर्स बनने की, इसीलिए भाई का नाम भी ReadersBooksClub ही है। <laughs> तो करिए, आप रीड करिए, सुनिए, एटलीस्ट नहीं रीड, रीड कर सकते तो सुनिए।
<laughs>
Thank you so much Amiett भाई, it was a pleasure to have.
Thank you bro.
और अगर आपको चाहिए और कोई हम बुक के ऊपर डिस्कशन करें कभी और फ्यूचर में वापस से आके, तो आप वो बुक का नाम ज़रूर डाल देना जो आप चाहोगे हम डिस्कस करें।
Absolutely, it's, it's all mine.
अभी के लिए इतना ही। Thank you so much Amiett भाई, thank you.
Thank you so much. Thank you. Thank you.